Hi everyone, welcome to my channel. I am Simran Sahni and आज मैं आपको पढ़ाऊंगी Class 12 Political Science की दूसरी बुक का दूसरा chapter Era of One Party Dominance. तो लास्ट चैप्टर हमने चैलेंजेस ऑफ नेशन बिल्डिंग पढ़ा और हमने जाना कि जैसे ही हमें इंडिपेंडेंस मिली तो कितने बड़े-बड़े चैलेंजेस हमारी कंट्री ने फेस करे, उन्हें कैसे ओवरकम करा और कैसे united India, unity in diversity वाला इंडिया जो है वो फॉर्म हुआ। ठीक है, आज हम जानेंगे अपने सेकंड चैप्टर के थ्रू कि कैसे बेसिकली हमारी कंट्री में डेमोक्रेसी जो है वो इस्टेब्लिश की गई थी, कैसे हमारी कंट्री में पहली बार इलेक्शंस कंडक्ट कराए गए थे, जब इलेक्शंस कंडक्ट हुए तो क्या-क्या दिक्कतें आई, कैसे उन्हें सॉल्व करा। और प्लस अगर आप चैप्टर का नाम जानना चाहते हो Era of One Party Dominance, आप ये जानोगे कि पहले तीन जनरल इलेक्शन तक, जब पहले तीन बार हमारी कंट्री में इलेक्शन हुए पाँच-पाँच साल के अंदर में, तो तब कांग्रेस पार्टी जो थी वो जीता करती थी, कांग्रेस की विक्ट्री होती थी। तो वो era of one party dominance क्यों था, why Congress was winning again and again, तो आप ये सब कुछ जानोगे इस चैप्टर के थ्रू। ऑपोजिशन पार्टी का क्या रोल होता है, everything you will know in this chapter. तो जैसे कि अब हमारे यहाँ पे कितने सक्सेसफुली गाइस इलेक्शंस होते हैं, ऑपोजिशन पार्टी पार्टिसिपेट करती हैं, एक पार्टी जीतती है, फिर प्राइम मिनिस्टर बनते हैं, स्टेट लेवल पे भी पार्टीज पे इलेक्शन होते हैं, ठीक है, जो पार्टी को सबसे ज़्यादा वोट मिलते हैं वो जीतती है और हमारे चीफ मिनिस्टर बनते हैं। तो ये इलेक्शन की प्रक्रिया इंडिया में कैसे शुरू हुई, जब हुई तो क्या दिक्कतें आएगी, ये सब आप जानोगे इस चैप्टर के थ्रू। तो बहुत इंटरेस्टिंग चैप्टर है, the real meaning of democracy, the implementation of democracy you will know from this chapter. ठीक है, तो शुरू करेंगे Era of One Party Dominance को। ठीक है, तो पहला टॉपिक यहाँ पे हमारा आता है चैलेंजेस ऑफ बिल्डिंग डेमोक्रेसी। तो यहाँ पे आपको ये बताया है कि पहले चैप्टर में आप देख चुके हैं कि कैसे इंडिपेंडेंट इंडिया बॉर्न हुआ इतनी डिफिकल्ट सिचुएशन में और कैसे उसे ओवरकम करा, जो मैं आपको बता चुकी हूँ। इस चैप्टर में आप जानोगे कि कैसे हमने अपनी कंट्री में डेमोक्रेसी इस्टेब्लिश कर दी, क्योंकि लीडर्स ने कहा था कि डेमोक्रेसी सिर्फ ऑन पेपर्स नहीं रहेगी, हमें डेमोक्रेसी इस्टेब्लिश भी करनी है। एंड you know, अगर जिस सिचुएशन में हम लोग बॉर्न हुए, बॉर्न हुए मतलब जब हम इंडिपेंडेंट हुए तो बहुत डिफिकल्ट सिचुएशन थी, वहाँ पार्टीशन हुआ, फिर इतना वायलेंस हुआ, फिर इतने लोग जो है डिस्प्लेस हो गए। साथ ही के साथ में जो हमारा जो है स्टेट रीऑर्गेनाइजेशन कमीशन बनी, मैंने आपको फर्स्ट चैप्टर में बताया, लोग कह रहे थे हमें अलग-अलग स्टेट बना दो। ऐसी मुश्किल सिचुएशन में इंटीग्रेशन ऑफ प्रिंसली स्टेट हमारे सामने था कि प्रिंसली स्टेट को कह दिया जी अपनी मर्जी करिए, आप अलग कंट्री भी बना सकते हो, इंडिया के साथ भी रह सकते हो, पाकिस्तान के साथ भी। इतनी भयंकर सिचुएशन में अगर कोई भी देश जो है जाता तो हो सकता है वहाँ के नेशनल लीडर सोचते कि अभी डेमोक्रेसी से कंट्री को नहीं चलाते हैं, अभी किसी और तरीके से चला लेते हैं, बाद में डेमोक्रेसी इस्टेब्लिश कर देंगे, क्योंकि डेमोक्रेसी को इम्प्लीमेंटेशन में लाने में भी काफ़ी टाइम लगता है, कॉन्स्टिट्यूशन बनेगी, बाकी चीज़ें डिसाइड होंगी, बट हमारी कंट्री के लीडर्स ने ऐसा नहीं करा। यही आपको फर्स्ट टॉपिक में बता रखा है that faced with such serious challenges leader in many countries of the world decided that their country could not afford to have democracy. पता है ऐसा हुआ भी कि ऐसा कॉलोनियलिज्म खाली हमारी कंट्री में नहीं था, बहुत सारी और ऐसी कंट्री थी जहाँ पे ब्रिटिशर ने अपनी कॉलोनियाँ बना रखी थी। तो ऐसी कंट्रीज़ के एग्जाम्पल है हमारे पास जिनको जब आज़ादी मिली तो उन्होंने डेमोक्रेसी नहीं लगाई, उन्होंने कहा कि हाँ नाम की डेमोक्रेसी लगा दी, उन्होंने अभी मिलिट्री लगा दिया और कल को कह दिया कि चलो कल को डेमोक्रेसी इस्टेब्लिश कर लेंगे। काफ़ी कंट्रीज़ में ऐसा हुआ, बट हमारी कंट्री में ये सवाल ही नहीं था कि हम किसी और टाइप का रूल करेंगे। हमारी कंट्री में तो स्टार्टिंग ही हमारे फ्रीडम स्ट्रगल की with the demand of democracy हुई थी, तो बिल्कुल पक्का था कि कितनी भी मुश्किलें आए हमारी कंट्री के लीडर्स मुश्किलों से नहीं डरे और उन्होंने कहा कि हमारी कंट्री में लगेगी जो है सिर्फ और सिर्फ डेमोक्रेसी की, हमारे यहाँ डेमोक्रेसी इस्टेब्लिश होगी। तो इंडिपेंडेंट इंडिया के जो लीडर्स थे, हमारे इंडिया के जो लीडर्स थे, उन्होंने मोर डिफिकल्ट पाथ को चूज़ करा कि हम लोग जो है जो है अपनी कंट्री में डेमोक्रेसी इस्टेब्लिश करेंगे, नो मैटर हमारे यहाँ कितनी ही प्रॉब्लम्स अभी आ रही हो जिन्हें हमें फेस करना है। इकोनॉमी भी संभालनी थी, इंटीग्रेट करना था कंट्री को, प्रिंसली स्टेट का इंटीग्रेशन, पार्टीशन के बाद की प्रॉब्लम, एवरीथिंग, बट डेमोक्रेसी तो इस्टेब्लिश करनी ही है, ठीक है। अब हमारी कंट्री के लीडर्स ने ऐसा क्यों सोचा कि नहीं हम डेमोक्रेसी ज़रूर इस्टेब्लिश करेंगे, क्योंकि गाइस हमारी कंट्री पॉलिटिक्स को, हमारी कंट्री के लीडर्स जो थे वो पॉलिटिक्स को जो है पॉजिटिव वे में लेते थे। कई कंट्री के लीडर्स, कई कंट्रीज पॉलिटिक्स से थोड़ा डरती थी कि भाई अगर डेमोक्रेसी होगी then politics होगी, डिसीजन मेकिंग में लेट हो जाएगी, बट हमारी कंट्री के लीडर्स का ये नहीं था। हमारी कंट्री के लीडर्स ने क्या सोचा, the critical role of politics जो होती है किसी भी डेमोक्रेसी में वो अच्छी है। उन्होंने पॉलिटिक्स को प्रॉब्लम नहीं समझा, उन्होंने पॉलिटिक्स को समझा as a way of solution of the problems. उन्होंने कहा कि भाई हर कंट्री ऐसी होती है जिनको डिसाइड करना होता है कि उनको कौन चलाएगा, जो उनको कौन गवर्न करेगा, ठीक है, अलग-अलग पॉलिसीज कौन चूज करेगा, ठीक है। डेमोक्रेटिक पॉलिटिक्स में जो है ये क्वेश्चन होता है कि हमारी जनता के पास है सारी डीलिंग, वो अपने लीडर चूज करेगी, फिर वो आगे चलाएंगे। ये पूरे प्रोसेस में काफ़ी टाइम लग जाता है। तो काफ़ी कंट्रीज ऐसी जो है डरती थी कि भाई पॉलिटिक्स हम अगर करना स्टार्ट कर देंगे तो कंट्री संभलेगी कैसे, बट हमारे लीडर्स ने पॉलिटिक्स को इन अ गुड वे समझा कि पॉलिटिक्स क्या है, पावर है कंपटीशन के लिए, कंपटीशन होगा एंड then power होगी। पॉलिटिक्स मतलब क्या होता है, हमारे यहाँ पॉलिटिक्स होती है पॉलिटिकल पार्टीज के बीच में इलेक्शन के दौरान क्या होता है, सब कॉम्पीट करते हैं, सब अपने अपना जो है पॉलिसीज दिखाते हैं जनता को कि जो हमारी ये पॉलिसी, हमें वोट दो, हमें वोट दो। एक कॉम्पिटिशन होता है, इलेक्शन होता है, उसका रिजल्ट आता है, फिर जो पार्टी जीतती है उसको पॉलिटिकल पावर मिल जाती है।
तो हमारी कंट्री के लीडर्स ने पॉलिटिक्स को इन अ गुड वे समझा। Democratic politics is an answer to this question. उन्होंने क्या कहा कि भाई कौन चलाएगा कंट्री को, जो ये क्वेश्चन आता है कौन सही फैसले लेगा, इसका सॉल्यूशन ही पॉलिटिक्स से मिल सकता है। कौन सी पॉलिटिक्स से? डेमोक्रेटिक पॉलिटिक्स से। तो इसलिए उन्होंने पॉलिटिक्स को कुछ गलत नहीं समझा कि पॉलिटिक्स होगी कंट्री में तो कुछ दिक्कतें आएंगी, नहीं, उन्होंने समझा कि डेमोक्रेटिक पॉलिटिक्स अगर हम करेंगे तो वो हमें आंसर देगी हर क्वेश्चन का कि भाई कौन फैसले लेगा, किसके हक में फैसले लेगा, कैसे लेगा। While competition and power are two most visible things about politics, the purpose of political activity is and should be deciding pursuing public interest. मतलब हमारी कंट्री के लीडर्स को ये था कि पॉलिटिक्स में कोई भी आए, पॉलिटिकल पावर में कोई भी आए, कोई भी पार्टी जीते, किसी भी इंसान के पास पॉलिटिकल पावर हो, उसका यही हित होना चाहिए कि जो भी वो काम करेगा वो जो है लोगों की भलाई के लिए करेगा। तो इसलिए हमारी कंट्री के लीडर्स ने पॉलिटिक्स को जो है पॉजिटिव वे में लिया एंड ये सोचा कि जो डेमोक्रेटिक पॉलिटिक्स के बाद लीडर्स जो है इलेक्शन के बाद जीतेंगे, जो वो पॉलिटिक्स आगे करेंगे, जो भी कंट्री में हमारे, अभी भी हमारी कंट्री में पॉलिटिक्स चलती है, पॉलिटिक्स क्या होता है? स्ट्रगल फॉर पावर। तो जो भी हमारी कंट्री में पॉलिटिक्स चलती है वो किसके लिए चलती है? जनता के भले के लिए। ओके, अब हम जानते हैं अपने कॉन्स्टिट्यूशन के बारे में। हम चैप्टर, अ, जो है अपने फर्स्ट सेकंड थर्ड क्लास इलेवेंथ की बुक में भी पढ़ चुके हैं, दोबारा पढ़ो दैट जो हमारी कॉन्स्टिट्यूशन है वो अडॉप्ट हो गई थी गाइस 26 नवंबर 1949 को, साइन हुई 24 जनवरी 1950 को and came into effect, यानी कि हमारे भारत का संविधान लागू हुआ था 26 जनवरी 1950 को, तभी हम 26 जनवरी को अपना जो है रिपब्लिक डे को सेलिब्रेट करते हैं। तो 26 जनवरी 1950 को हमारा जो कॉन्स्टिट्यूशन है वो लागू हो जाता है। उस समय पे हमारी कंट्री को इंटरिम गवर्नमेंट रूल कर रही थी, जिसको मैंने आपको कहा अगर हम सिंपल लैंग्वेज में बोलो तो temporary government was ruling our country at that time. And जब हमारी कॉन्स्टिट्यूशन बन जाती है, अब हमारे लिए पक्का था कि भाई अब इंश्योर करो कि अब फ्री फेयर तरीके से न्यू इलेक्शन कंट्री में, फर्स्ट इलेक्शन कंट्री में जो है करवाए। जब आप सोचोगे दीदी पहले इलेक्शन क्यों नहीं कराया कॉन्स्टिट्यूशन ऐसे, क्योंकि गाइस कॉन्स्टिट्यूशन में ही तो लिखा गया कि किस तरीके से इलेक्शन कराए जाएंगे, क्या फ्रेमवर्क होगा, क्या रूल्स होंगे, क्या रेगुलेशंस होंगे। तो जब फाइनली कॉन्स्टिट्यूशन बनी उसके बाद हमारा पहला इलेक्शन हुआ, ठीक है। तो जो हमारी कॉन्स्टिट्यूशन बनी थी उसने पूरा जो है हमारी कॉन्स्टिट्यूशन में रूल्स लिखे गए, पूरा का पूरी मशीन अब रेडी थी, बस अब मशीन को हमें चलाना था कि भाई अब हमें अपने इलेक्शंस को कंडक्ट कराना था। तो जब हमारे इलेक्शन कंडक्ट होने थे तो हमारे इलेक्शन कंडक्ट कराने के लिए इलेक्शन कमीशन को सेटअप करा गया जनवरी 1950 में। वन मार्क क्वेश्चन मार्क कर लो, मैंने ग्रीन पेन से मार्क कर रखा है। और जो है हमारी इलेक्शन कमीशन के फर्स्ट चीफ इलेक्शन कमिश्नर बनते हैं सुकुमार सेन जी, इसको भी याद रखो, वन मार्कर। कोशिश की गई थी, हमने एक्सपेक्ट करा था कि हम 1950 तक अपना पहला जनरल इलेक्शन कंडक्ट करवा लेंगे, बट हो नहीं पाता है। क्यों नहीं हो पाता है? Because many problems we face in our first general election के कंडक्शन में। भाई पहली बार इलेक्शन कंडक्ट कराने थे हमें अपनी कंट्री के अंदर, एक ऐसी कंट्री के अंदर जहाँ इतनी सारी पॉपुलेशन है, इतनी सारी पॉपुलेशन अलग अलग भाषाएँ बोलती है अलग अलग कल्चर हैं और प्रॉब्लम्स भी चल रही थी। साथ में जो है बहुत सारे ऐसे लोग थे हमारी कंट्री के जो इलिटरेट थे, जिन्हें पढ़ना लिखना नहीं आता था दे वर not educated तो ऐसा भी माना जाता था। पता है आपको ये फॉरेन कंट्रीज़ ये बड़े बड़े लोग बाहर के देशों के जो पॉलिटिकल थिंक काफ़ी लोग ऐसा सोचते थे कि जो डेमोक्रेसी है फ्री फेयर वाले इलेक्शन है, ये उन्हीं कंट्रीज़ में चल सकती है जो हाईली डेवलप्ड हो या जहाँ के लोगों को इंग्लिश इंग्लिश आती हो या अच्छे खासे पढ़े लिखे एजुकेटेड इंग्लिश नहीं कहेंगे मतलब एजुकेटेड लोग जो होते हैं ना, जो ये वेस्टर्न कंट्रीज़ है, यहीं पर डेमोक्रेसी जो पैसे वाली कंट्रीज़ है, वहीं पर डेमोक्रेसी वर्क कर सकती है। इन लोगों का ये मानना था कि ऐसी कंट्री अब तो उस समय पर तो गाइस हमारी इकोनॉमी भी वीक थी, हम पुअर थे, ठीक है, काफ़ी वीक इकोनॉमी थी हमारी। ऐसा माना जाता था कि इकोनॉमिकली वीक कंट्री के अंदर जहाँ पे एजुकेटेड लोग ना हो, वहाँ डेमोक्रेसी नहीं चलती, ये लोग नहीं करा सकते डेमोक्रेसी को अच्छे से कंडक्ट इलेक्शन इलेक्शन ऐसा पूरी दुनिया सोचती थी। बट अब हमारा टाइम था कि हमें इस दुनिया को गलत साबित करना था और हमने किया भी। आज के समय पे हम वर्ल्ड की लार्जेस्ट डेमोक्रेसी है। तो सब लोग सोचते रहते थे, प्रॉब्लम हमने देखी भी। तो जानते हैं आप कि क्या क्या प्रॉब्लम आई। क्यों लोग भी कहते थे कि क्यों नहीं हो सकती ऐसे नेशन के अंदर डेमोक्रेसी पॉसिबल। तो हमें बहुत प्रॉब्लम आई जिसकी वजह से हमें अपने इलेक्शन को पोस्टपोन करना पड़ा, थोड़े समय रुक के हुए हमारे। तो प्रॉब्लम्स क्या थी? तो सबसे पहले यहाँ पे मैं मार्क कर रखा है तो मैं यहाँ पे पॉइंट्स बना दूंगी, ठीक है। तो सबसे पहले holding an election required delimitation और drawing of the boundaries of the electoral constituency. तो फर्स्ट प्रॉब्लम क्या थी कि भैया इतना बड़ा इंडिया है, इतना बड़ा साइज था हमारी कंट्री का, तो हमें कॉन्स्टिट्यूएंसी फॉर्मेशन, तो फर्स्ट प्रॉब्लम वॉज था कि भाई हर एक कॉन्स्टिट्यूएंसी को फॉर्म करना था। अब आपको कॉन्स्टिट्यूएंसी नहीं पता तो मैंने इलेवन में पूरा पढ़ाया, इलेवन में आप लोगों ने भी पढ़ा होगा कॉन्स्टिट्यूएंसी क्या होता है। कॉन्स्टिट्यूएंसी बनाई जाती है ना इलेक्शन से पहले कि भाई यहाँ पे ये वाले एरिया की ये कॉन्स्टिट्यूएंसी है, यहाँ से ये वाले लोग जो है लीडर्स जो है रिप्रेजेंटेटिव होंगे, इनको वोट डाले जाएंगे। तो कॉन्स्टिट्यूएंसीज बनानी थी पूरे इंडिया में, कॉन्स्टिट्यूएंसीज मार्क करनी थी, तो ये बहुत बड़ा काम था, इसमें समय लगेगा ना इतने बड़े काम को करने में, ठीक है। नेक्स्ट जो है it also required preparing the electoral roll and the list of candidates of the eligible citizens, यानी कि पहले इलेक्टोरल रोल बनेगा, कौन कौन इलेक्शन में खड़ा होना चाह रहे हैं। दूसरा क्या था, इलेक्टोरल रोल बनाना था। Second list of eligible candidates बनाने थे कि कौन कौन एलिजिबल वोटर्स हैं, कौन कौन सी ऐसी पॉपुलेशन है जो वोट कर सकती है यूनिवर्सल एडल्ट फ्रेंचाइज के थ्रू, यानी कि मेल हो फीमेल हो, जो है जो एडल्ट है उनको अलाउड हो वोट करना, ठीक है। तो उनको अलाउड तो हो बट उनका नाम भी तो लिखे जाएंगे। जैसे अभी जब अभी भी इलेक्शन होते हैं तो वोटर लिस्ट आती है, फिर वो वो वोटर्स जाते हैं। तो भाई वोटर लिस्ट, एलिजिबल कैंडिडेट्स, तब तो हमें पता ही नहीं था ना हमारी पॉपुलेशन में कौन-कौन एलिजिबल कैंडिडेट्स है, कौन-कौन वोट डाल सकते हैं, तो उनकी पूरी लिस्ट बनानी थी और ये सब काम करना था। तो ये सब काम में काफ़ी समय लगा। First draft of the roll was published. जब हमारा फर्स्ट ड्राफ्ट गया एलिजिबल कैंडिडेट्स का, तो उसमें बहुत बड़ी प्रॉब्लम आ गई। क्या हो गई, 40 लाख जो वुमेन थी, यानी कि जो 40 लाख औरतें थी, उनका नाम ही नहीं लिखा गया था, उनको हस्बैंड का सरनेम लिख दिया गया था। जैसे किसी का नाम लिख दिया Mrs, Mrs Sharma, Mrs Agarwal, Mrs Kapoor, Mrs, ये मिसेस वो, तो उनका ना क्या करा कि उनका सिर्फ सरनेम लिख दिया गया, लेडी का नाम नहीं लिखा गया। तो इससे बहुत बड़ी प्रॉब्लम क्रिएट होगी, पूरा नाम होना चाहिए ना, फिर सरनेम होना चाहिए। Mrs wife of so and so लिखा गया। जो बेटियां थी घरों की, उनका पापा के नाम के आगे नाम लिख दिया गया, daughter of so and so, बच्ची का नाम नहीं लिखा, daughter of so and so. तो वही इलेक्शन कमीशन ने इस वाले लिस्ट ऑफ कैंडिडेट को रिफ्यूज़ कर दिया, हम इसे नहीं मानेंगे। तो फिर दोबारा से इस प्रोसेस, प्रोसेस को कराया गया, काफ़ी समय लगा इसमें और काफ़ी सारे जो है टाइम हमारा इसमें चला गया, तभी इलेक्शन पोस्टपोन हुए। फाइनली गाइज हमारी कंट्री में जो इलेक्शन हुआ, मतलब आप समझ लो कि no election on this scale have ever been conducted in the world before. पूरे दुनिया में इतने बड़े लेवल पे आज तक इलेक्शन कंडक्ट नहीं हुए थे। कितने एलिजिबल वोटर्स थे हमारे पास में? Seven, these are all the one markers, याद रखना। 17 करोड़ एलिजिबल वोटर्स थे हमारे पास में, बत्तीस सौ, three two double zero M L As थे, ठीक है। 489 मेंबर्स थे लोकसभा के, और स्टेट के इलेक्शन और सेंट्रल के इलेक्शन इकट्ठे हो रहे थे लोकसभा के, और जो है स्टेट के जो जनरल असेंबली होती है, लेजिस्लेटिव असेंबली जो होती है, उसके जो इलेक्शंस थे वो एक साथ हो रहे थे कि जब लोग वोट डालने जाएंगे वो अपने स्टेट असेंबली के लिए भी डालेंगे वोट, एम एल एज के लिए भी रखेंगे एंड जो है लोकसभा के लिए भी, जो प्राइम मिनिस्टर बनने के लिए भी इकट्ठी वोटिंग होनी थी। तो 3200 जो है एम एल एज थे, 489 मेंबर्स ऑफ लोकसभा थे, उन मतलब वो खड़े हुए थे इलेक्शन में। 15% of these eligible voters were literate. इस 17 करोड़ एलिजिबल वोटर्स में से सिर्फ 15% जो थे पढ़े लिखे थे। एंड जो है फिर फाइनली इलेक्शन कमीशन ने 3 लाख लोगों को, ऑफिसर्स को जो है एजुकेट करा, समझाया, पूरी ट्रेनिंग दी कि कैसे जो है हमारे यहाँ पे, और पोलिंग स्टाफ भी था इसके अंदर जो पूरा इलेक्शन की जो है प्रोसेस को करवाएंगे, ठीक है। तो फाइनली इतना सारी तैयारी हमें करनी पड़ी, ये, ये प्रॉब्लम आई हमारे फर्स्ट जनरल इलेक्शन में। तो first general election first big test भी था डेमोक्रेसी का हमारी कंट्री के अंदर। और ऐसा कहा जाता था, ये मैं तुम्हें पहले ही बता चुकी हूँ, नॉर्थ अमेरिका में, यूरोप में, कि ये बड़ी-बड़ी कंट्री में ही जो है ऐसे डेमोक्रेसी चल सकती है। और इवन तुम्हें पता है हमने इनसे भी आगे वाले कदम रखे थे।
पता है जब इन लोगों के यहाँ पहली बार इलेक्शन कराए गए, इन लोगों के यहाँ पे तो वुमेन को राइट ही नहीं दिए थे इन्होंने। जब हमारे यहाँ फर्स्ट टाइम इलेक्शन हुआ, हमने उस फर्स्ट इलेक्शन में ही औरतों को वोटिंग राइट्स दिए। यूरोप में इतने स्ट्रगल हुए थे तब जाके वुमेन को वोटिंग वोटिंग राइट मिले थे। हमारे यहाँ पे भी स्ट्रगल्स वर there, हमारे यहाँ पे भी वुमेन ने नेशनल मूवमेंट के दौरान अपने लिए स्ट्रगल्स करे थे, बट हमारी गवर्नमेंट ने जो हमारा फर्स्ट इलेक्शन हुआ था, by that time many countries in Europe had not given voting rights to all women. उस समय पे जब हमारे इलेक्शन हुए थे उस समय पे बहुत सारी यूरोप की ऐसी कंट्री थी जहाँ अभी भी वुमेन को वोटिंग राइट नहीं थे, बट हमने इंडिया में हमने फर्स्ट टाइम ही जब अपने इलेक्शन करे तो यूनिवर्सल एडल्ट फ्रेंचाइज पे इसकी डेफिनेशन मुझे कमेंट करो आप जो है कमेंट सेक्शन में, हमने फर्स्ट टाइम में ही यूनिवर्सल एडल्ट फ्रेंचाइज पे इलेक्शन करे। अब जब हमारे यहाँ पे इलेक्शन हो रहे थे, ये आप याद रखो क्वेश्चन में आ सकता है, तो बा-, बाकी लोगों के व्यूज़ क्या थे, what were the views of the world on Indian election. जब हमारे इलेक्शन हो रहे थे पूरी दुनिया की नज़रें हमारे पे थी। तो कुछ लोग, an an editor called Indian editor ने क्या कहा था इसको, biggest gamble in history. Gamble मतलब क्या होता है, जुआ। बिगेस्ट गैम्बल इन हिस्ट्री क्यों कहा गया, ये कोटेड में है। And Indian editor called it the biggest gamble in history. क्यों? क्योंकि ये बहुत एक बोल्ड मूव था, एक बहुत ही एक्सपेरिमेंट का तरीका इनको लग रहा था, क्योंकि लोगों की तो यही सोच थी कि भैया डेमोक्रेसी चलती है बड़े देशों में जहाँ पढ़े लिखे लोग बहुत ज़्यादा होते हैं, हमारे यहाँ पे तो इतनी डाइवर्सिटी, अनएजुकेटेड पीपल ऑल्सो, तो लोगों को लग रहा था नहीं चलेगी, तो इसलिए ऐसा कहा गया था। और A magazine wrote that Jawaharlal Nehru would live to confess the failure of universal adult franchise in India. किसी एक मैगजीन ने लिखा कि जवाहरलाल नेहरू तो फेलियर देखेंगे यूनिवर्सल एडल्ट फ्रेंचाइज का। A British member of the Indian Civil Service, British member जो इंडियन सिविल सर्विस के थे, उन्होंने देखो क्या बात बोली, a future and more enlightened age will view the astonishment, the absurd farce of recording the votes of millions of illiterate people. यानी कि ये कह रहे हैं कि मतलब हमारे यहाँ तो ये सही से नहीं होगा, हर कोई यही बोले जा रहा था, बट ऐसा नहीं होता है, तुम्हें पता है हमारे यहाँ इतने अच्छे से इलेक्शन हुए। तो ओके, अब आप सोचोगे कि फाइनली इलेक्शन कब हुए, तो 1950 से हमने सोचा था हमें इलेक्शन कराने हैं, दो बार पोस्टपोन हुए। फाइनल इलेक्शन हमारे होते हैं अक्टूबर उन्नीस सौ 1951 से फरवरी 1952 के बीच में। इतने सारा समय लगा, देखो आप अक्टूबर 1951 से फरवरी 1952 कितने महीने गिन लो। इस दौरान हमारे कंट्री में इलेक्शन होता है, फर्स्ट इलेक्शन हमारी कंट्री का, और इसको बोला जाता है 1952 का फर्स्ट जनरल इलेक्शन। 1952 इसलिए कहते हैं the citizens of our country ने वोट करा था जनवरी 1952 में, ठीक है।
मोस्ट हम
छः महीने लगे पूरे कैंपेनिंग में, ऐसा नहीं तभी कोई प्रॉपर फेयर वे में हुआ था जैसे आज के समय पे जब इलेक्शन होता है उससे पहले पॉलिटिकल पार्टीज अपना कैंपेन करती है, अपना प्रचार करती हैं कि हमारे ये ये सिंबल है, रेडीज करती हैं पूरी कंट्री के अंदर, और बताती हैं कि हमारी ये पॉलिसी है, हम जीतेंगे तो हम ये कुछ जो है करेंगे। तो पूरी पॉलिसीज़ उन्होंने बताई, कैंपेन करी, पोलिंग हुई पूरी, ठीक है, काउंटिंग करी गई अच्छे तरीके से, पूरा बढ़िया तरीके से हमारे यहाँ पे इलेक्शन को कंडक्ट कराया गया। There were on average more than four candidates for each seat. Her seat के लिए चार से ज़्यादा कैंडिडेट थे, यानी कि इतने लोग खड़े भी हुए थे इलेक्शन के अंदर। लेवल ऑफ पार्टिसिपेशन देख के लोग हैरान हो गए थे। जिस दिन इलेक्शन का डेट था बहुत सारे वोटर्स बहुत खुश हो गए वोटिंग करने फर्स्ट टाइम इंडिया में पहुंचे वहाँ पे, ठीक है। जैसे आज के हम कहते हैं ना वोट करो लोगों को जाके, उस दिन लोग बहुत एक्साइटेड थे। मासिव पार्टिसिपेशन दिखा हमारा वोटिंग के अंदर। ऑन द इलेक्शन डे बहुत सारे लोग वोट डालने गए। ओके, अब आप इलेक्शन के रिजल्ट की बात करो तो इलेक्शन का रिजल्ट ऑब्वियसली वही था, कांग्रेस पार्टी जो है वो जीत जाती है। इस इलेक्शन के रिजल्ट बहुत फ्री फेयर वे में हुआ था। ये इस इलेक्शन के रिजल्ट को इवन लूजर्स भी मान्य करते हैं, यानी कि जो हार गए थे इलेक्शन वो भी कहते हैं हाँ जी यही होना था, मतलब कि जो है ये नहीं था कि भाई और पता, पता था क्योंकि कांग्रेस का इतने समय से जो है नेशनल मूवमेंट में कांग्रेस फोरफ्रंट पे थी, जो है इस वजह से पता था कि हाँ ठीक है कांग्रेस जीत सकती है। बट ऐसा नहीं था कि उस समय पे बाकी पार्टीज़ ने पार्टिसिपेट नहीं करा था इलेक्शन में, अदर पार्टीज़ ने पार्टिसिपेट भी करा था, कैंपेनिंग भी करी थी, जो है असेंबलीज भी करी, रैलीज भी करी, अपनी पॉलिसीज़ भी बताई लोगों को, सब कुछ फ्री फेयर वे में हुआ था। उसके बाद कांग्रेस जो है इलेक्शन को जीतती है, ठीक है। तो आप ये देख सकते हो कि फाइनली हमारी कंट्री में इलेक्शन सक्सेसफुली हो जाते हैं। India general election of 1952 became a landmark in the history of democracy all over the world. ये एक लैंडमार्क मतलब एक ऐसा मोमेंट जो एक बहुत इंपॉर्टेंट मोमेंट था, सिर्फ हमारी कंट्री के लिए नहीं पूरे वर्ल्ड के लिए। क्यों था रीज़न, ये एग्जाम में क्वेश्चन आएगा, why India's first general election is a landmark moment for all the world. Because इसके बाद लोगों की ये बिलीफ को हमने इरेज कर दिया था कि जो लोग आर्ग्यू करते थे कि डेमोक्रेटिक वे में इलेक्शन पुअर कंट्रीज़ में नहीं हो सकते या लैक ऑफ एजुकेटेड कंट्री में जहाँ एजुकेशन ज़्यादा नहीं है वहाँ नहीं हो सकते, हमने उन सबके मुंह पे ताला लगा दिया था कि भैया तुम्हारी ये थिंकिंग गलत है, अभी हमारे यहाँ पॉवर्टी, हम पॉवर्टी एलिवेट कर लेंगे डेमोक्रेसी लगाने के बाद, एजुकेशन लेवल कम है एजुकेट करेंगे अपने सिचुएशन डेमोक्रेसी लगाने के बाद, डेमोक्रेसी का, डेमोक्रेटिक इलेक्शंस का, एजुकेशन एंड जो है पॉवर्टी से कोई मतलब नहीं है। सिटीजन्स जब अवेयर होंगे, एक्टिव होंगे, लीडर्स जो है अच्छे से अपने आप को समझाएंगे सिटीजन्स तक, ठीक है, तो पॉलिटिक्स अच्छे से अगर गवर्नमेंट रन करवाना चाहती है तो डेमोक्रेसी स्टैब्लिश हो जाएगी, ये समझ में आ गया था लोगों को, ठीक है। तो विद दिस फाइनली आप अपने पहले जनरल इलेक्शन के बारे में समझ चुके हो, कितने से कितने समय के दौरान हुए, ये वाला टाइम पीरियड याद रखना, कितनी बार पोस्टपोन हुए थे, दो बार हुए थे पोस्टपोन। इलेक्शन कमिश्नर कौन है, इलेक्शन कमीशन कब बनी थी, ये याद रखना है। प्रॉब्लम क्या आई थी ये याद रखनी है कि वो नाम गलत लिख लिए गए थे, कितने एलिजिबल वोटर्स थे, किस कैसे जो है लोकसभा के कितने मेंबर थे, राज एम एल एस कितने थे, ये सब आपको जो है याद रखना है फॉर your exam. और ये ब्लू बॉक्स तुम्हारा होमवर्क है, ये तुम्हें खुद पढ़ना है कि किस समय पे हमारे यहाँ पे पहले बैलेट पेपर होता था, ये देख रहे हो, ये बैलेट पेपर होता था और बैलेट पेपर पे ऐसे स्टैंप लगा के जो है इलेक्शन में जो भी पार्टी को आप वोट देना चाह रहे हो वो करा जाता था, ठीक है। मैंने भी देखा रखा है बैलेट पेपर वाला एक जो है इलेक्शन। अब जो है बैलेट पेपर को ईवीएम ने जो है रिप्लेस कर दिया, ठीक है, इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन ने। तो ये तुम्हें खुद रीड करना है कि कब करा था, this is your homework, ठीक है। चलो अब आते हैं हम अपने नेक्स्ट टॉपिक पे। अब हम जानेंगे कांग्रेस की dominance in the first three general election की क्यों कांग्रेस पहले तीन जनरल इलेक्शन को जीती थी। तो क्वेश्चन इस पे एग्जाम में आएगा। देखो काफ़ी सालों से ना ये जो आपका चैप्टर है Era of One Party Dominance, ये चेंज हो रखा था, मर्ज हुआ हुआ था, पार्टी पार्टी सिस्टम ऐसा कुछ चैप्टर आपका बना हुआ था। अब ये डायरेक्ट आ चुका है आपके एनसीईआरटी में, बहुत रैशनलाइज्ड वे में। मैं इसको पढ़ा रही हूँ काफ़ी सालों बाद, आज दो साल बाद मैंने इस चैप्टर को पढ़ाया, because पहले ये पार्टी पार्टी सिस्टम बन चुका था, ठीक है। तो ये चैप्टर बहुत इंपॉर्टेंट है, तो ये क्वेश्चन आपके बोर्ड एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। Now let's look at it. What was the reason of the Congress dominance in the first three general election? आपको इसमें बताना है कि कांग्रेस क्यों बार-बार जीत रही थी पहले तीन जनरल इलेक्शन, तो उसका एक रीज़न तो होगा ना, तो क्यों जीती थी, आपको ये रीज़न बताना है। तो जब पहले जनरल इलेक्शन में कांग्रेस जीती तो कोई भी हैरान नहीं हुआ, सबको पता ही था कि भाई कांग्रेस की विन हो सकती है, ठीक है, एक्सपेक्टेड था कि कांग्रेस जीतेगी। रीज़न क्या है? सबसे पहला, because it had inherited the legacy of national movement. Legacy of national movement मतलब कि जो हमारे नेशनल मूवमेंट हुए, मूवमेंट्स पढ़े ना हमने, क्विट इंडिया मूवमेंट, ठीक है, जो हमारे सत्याग्रह हमारे हुए, ठीक है, और भी कितने सारे मूवमेंट हमने पढ़े, non cooperation movement of India, ठीक है, नॉन कॉपरेशन टू, और दांडी मार्च जो हुई उसके बाद जो हमारे मूवमेंट्स हुए, जितने भी मूवमेंट हमारे इंडिया में हुए थे अंग्रेज़ों भारत छोड़ो वाले, उसमें जो कांग्रेस पार्टी थी वो उसको लीड करती थी। कांग्रेस पार्टी हर मूवमेंट को लीड करवाया करती थी। उन कांग्रेस पार्टी के जो हमारे जितने बड़े-बड़े नेशनल लीडर्स थे वो उन्होंने कल को कांग्रेस पार्टी को ज्वाइन करा, तो इसलिए लेगेसी थी नेशनल मूवमेंट की, जो भारतीय थे सारे, जो इंडियन जनता थी वो बहुत ज़्यादा कनेक्टेड थे उन लीडर्स से एंड कांग्रेस पार्टी से, क्योंकि वही फोर फ्रंट पे थी नेशनल मूवमेंट के दौरान। तो इसलिए जब आज़ादी मिली तो मासिव सपोर्ट मिला कांग्रेस को, ठीक है। और साथ ही के साथ में कांग्रेस बहुत ही ना फैली हुई पार्टी थी उस समय पे पूरे इंडिया के अंदर, इतनी यूनिट्स थी कांग्रेस की उस समय पे, क्योंकि कांग्रेस तो उस ज़माने से ना जब से ब्रिटिशर्स थे, कांग्रेस के हर स्टेट के अंदर भी अपनी अपनी यूनिट्स थी, ठीक है। वहाँ पे लोकल भी लोगों के साथ में डायरेक्ट वहाँ पे उनके कांग्रेस के लीडर्स थे, लोकल लीडर्स थे कांग्रेस के, उनकी भाषा बोलने वाले, तो everyone were fairly connected with the Congress, ठीक है। Only party then to have an organisation spread all over the country, her state में कांग्रेस के लोग थे, इवन प्रिंसली स्टेट में भी, ठीक है। And finally in Jawaharlal Nehru जो पार्टी के जो हमारे मोस्ट पॉपुलर लीडर थे उस समय पे, बहुत कैरिज्मेटिक लीडर, तो वो जो है लोगों ने उनको वोट करा, ठीक है। He led the Congress campaign. और ऐसा नहीं है कि कांग्रेस ने कैंपेन नहीं करी, भाई हम तो जीते जिताए, नहीं, इवन जवाहरलाल नेहरू जी ने खुद all over the India rallies करी, अपने पॉलिसी बताई कि जीतने के बाद वो क्या-क्या करेंगे। एंड जब इलेक्शन का रिजल्ट डिक्लेयर हुआ तो विक्ट्री ऑफ the Congress को सबने सरप्राइज कर दिया। Party won 364 of the 489 seat, ठीक है। तो फर्स्ट लोकसभा इलेक्शन में कांग्रेस जीतती है, तो ये आपको याद रखना है, 364 ऑफ the 489 seats जो है कांग्रेस जीत गई थी। मेजॉरिटी से कांग्रेस की सरकार जो है वो बन जाती है, ठीक है। सेकंड नंबर पे कौन आया था? कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ इंडिया जो थी वो सेकंड नंबर पे आई थी। और communist party of India guys खाली 16 सीटें जीती थी आउट ऑफ 489। तो अब आप सोचोगे कि जैसे 16 सीटें जीती थी ये सेकंड पे आ गई, बाकी की सीटें कहाँ गई? तो बाकी opposition parties were also there, उनको भी कुछ कुछ सीटें मिली थी। मतलब जो पहला इलेक्शन भी हुआ था उसमें सिर्फ एक पार्टी ने नहीं, अ, जो है पार्टिसिपेट करा था, बहुत सारियों ने करा था, जीती सबसे ज़्यादा वोटों से थी हमारे जो है कांग्रेस, ठीक है। चलो साथ ही के साथ मैं अब आपको ये भी बता दूँ कि लोकसभा के इलेक्शन के साथ जो है लेजिस्लेटिव असेंबली के भी इलेक्शन हुए थे, यानी कि स्टेट लेवल के इलेक्शन भी हुए थे। तो स्टेट लेवल पे भी कांग्रेस को वैसा ही सपोर्ट दिखा था, बहुत सारी स्टेट्स में कांग्रेस जीत गई थी, but there were certain state जहाँ पे कांग्रेस नहीं जीती थी। तो कौन कौन सी स्टेट थी वो जहाँ पे कांग्रेस नहीं जीती थी, तो वो यहाँ मैं मार्क कर रही हूँ, ये वन मार्कर में आएगा, ये मैप वर्क में आएगा कि कहाँ कहाँ पे कांग्रेस नहीं जीती थी, ठीक है। तो कांग्रेस ह-, बहुत सारे, मतलब लोकसभा तो जीती गई ना, पूरी इंडिया की गवर्नमेंट, सेंट्रल गवर्नमेंट तो कांग्रेस ने बनानी ही थी। बहुत सारी स्टेट्स में भी कांग्रेस जीत गई थी, किस में नहीं जीती थी ये देख लो। First of all Travancore, Cochin में कांग्रेस नहीं जीती, ठीक है, मद्रास में नहीं जीती, उड़ीसा में नहीं जीती कांग्रेस, ठीक है। तो ये कुछ स्टेट्स थी जहाँ पे कांग्रेस जो है वो नहीं जीती थी। Finally even in the state the Congress form the government, but बाद में कुछ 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 तरीके करने के बाद कांग्रेस इन स्टेट्स में भी जो है गवर्नमेंट बना लेती है। तो basically party ruled all over the country at the national and state level, यानी कि पूरे नेशन में, सेंट्रल गवर्नमेंट में भी, हर स्टेट की गवर्नमेंट में भी कांग्रेस रूल कर रही थी। और जवाहरलाल नेहरू बनते हैं first prime minister of the independent India after conducting the free and fair first general election, ठीक है। यहाँ पे आप जो है मैप देख सकते हो, जहाँ पे ये वाला मैप को ना स्टडी करके जाना है, मैं आपको मैप वर्क वाली वीडियो में करवा दूंगी जो बनाऊंगी कि जो है आपको पूरा बता रखा है कब से कब तक कांग्रेस कहाँ कहाँ पे जीती और कहाँ पे नहीं जीती थी, ठीक है। चलो अब आगे जो है अगर हमें सेकेंड और थर्ड जनरल इलेक्शन के बारे में भी बता रखा है। पहला कब हुआ देखो 1952 में हुआ, तो ऐसे रट्टे मत मारना, प्लस फाइव कर लो आपको समझ में हो जाएगा, हर पाँच साल बाद इलेक्शन हुए ना हमारे, ठीक है। तो 52 में फर्स्ट हुआ, 57 में सेकंड हुआ एंड 62 में हमारा थर्ड जनरल इलेक्शन हुआ।
थर्ड जनरल इलेक्शन तक जो है कांग्रेस की विक्ट्री वैसी ही रही, सबसे ज़्यादा वोटों से कांग्रेस जीती। यही लिखा है तीन जनरल इलेक्शन तक, फर्स्ट थ्री, तभी तो लिखा है era of one party dominance, यानी कि कांग्रेस की डोमिनेंस रही ना, पहला इलेक्शन भी वो जीती, दूसरा भी, तीसरा भी वो जीती। तो ये इसलिए इस चैप्टर का नाम है era of one party dominance. तो फर्स्ट थ्री जनरल इलेक्शन तक Congress maintain the same position in the Lok Sabha by winning three fourth of the seats. जब भी इलेक्शन हुआ तो कांग्रेस ने मेजोरिटी बनाई, three fourth of the seats Congress जीती, ठीक है। None of the opposition party could even win one tenth of the seat. पता है आपको कोई भी opposition party one tenth of the seat भी जो है वो नहीं जीत पा रही थी। सिर्फ और सिर्फ जो स्टेट असेंबली के इलेक्शन हुए थे वहाँ पे ऐसा होता था कि कांग्रेस हार रही थी। और सबसे ज़्यादा पता है कांग्रेस की हार कहाँ देखी जाती थी? केरला में। यहाँ पे भी अगर आप देखो तो जो आपको ये त्रावणकोर कोचिन बता रखा है, ये आज के केरला के पार्ट में है ये जगह, ठीक है। बाद में फिर स्टेट रीऑर्गेनाइजेशन वगैरह हो गया था तब तक तो 1957 तक तो केरला में कांग्रेस काफ़ी बार हारी, ठीक है। अब क्यों हार रही थी कांग्रेस? क्योंकि वहाँ पे कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ इंडिया की गवर्नमेंट बन रही थी, ठीक है। चलो अब आपको बता रखा है कि कांग्रेस की विक्ट्री जो होती थी वो कैसे होती थी और कैसे हमारा जो है जो इलेक्शन सिस्टम है उसमें जो भी विक्ट्री होती है उसको कहा जाता है कि ये थोड़ी आर्टिफिशियल विक्ट्री होती है, इसको बूस्ट करते हैं हम लोग। क्या मतलब है इसका? The extent of the victory of Congress was artificially boosted by our electoral system. जो हमारा इलेक्शन का सिस्टम है ना, उससे जो विक्ट्री होती है वो बूस्ट कर दी जाती है। मतलब आपने 11 में पढ़ा था first past the post system, इसमें आपको बताया गया था कि जो सबसे पहले जो है जीत जाता है उनको बहुत ज़्यादा वो, वोट जिसको सबसे ज़्यादा मिले होते हैं समझ लो वो सीटें उससे कई गुना जीतता है। अभी फॉर एग्जाम्पल आपको पूरा मैं टेबल बना के सिखाऊंगी। The Congress won three out of every four seats but did not get even half of the votes, यानी कि हाफ ऑफ the votes भी कांग्रेस को नहीं मिलते सौ परसेंट में से, बट हर चौथी में से तीसरी सीट कांग्रेस जीती थी, ठीक है। For example Congress obtained only 45% of the total votes. पता है आपको, ये देखो आपको बता रखा है 1952 के इलेक्शन में, यानी कि वही हमारा फर्स्ट जो जनरल इलेक्शन हुआ उसमें कांग्रेस ने गए सी वोट कितने मिले, परसेंटेज ऑफ वोट कितनी थी, 45% वोट, ठीक है। और सीटें कितनी मिली कांग्रेस को, 74%। तो आप डिफरेंस देखो, यानी कि पूरे इंडियन के जितने भी हमारी पॉपुलेशन है 100% में से सिर्फ 45% ने, अभी भी मतलब हम कह रहे हैं बहुत पॉपुलर पार्टी थी, बहुत ज़्यादा सपोर्ट था, फिर भी 45% जनता ने कांग्रेस को वोट दिया था, ठीक है। तब उसको सीटें कितनी मिली, 74%। कितना फ़र्क है ना, कितनी सारी सीटें मिल गई। जो पार्टी सेकंड आई थी वो थी सोशलिस्टिक पार्टी, ठीक है। कौन सी पार्टी? सोशलिस्टिक पार्टी, बताया भी था मैंने अभी आपको ऊपर, सोशलिस्टिक पार्टी।
ठीक है, ये जो पार्टी थी ये सेकंड लार्जेस्ट थी इन टर्म्स ऑफ वोट्स। इसको 10% वोट मिले थे, यानी कि कंट्री के 10% लोगों ने सोशलिस्टिक पार्टी को वोट दिया था। हाउएवर इसको सीटें कितनी मिली? सिर्फ 3% सीट मिली थी सोशलिस्टिक पार्टी को। तो भाई ऐसा क्यों हो रहा है कि वोट तो मिलने पे कम, ज़्यादा मिलने पे इतनी सारी सीटें मिल रही है, 10% पे सिर्फ 3% सीट, ऐसा क्यों हो रहा है? Because ये हमारा जो सिस्टम है first past the post system, 11th class में हमने पढ़ा था, ये ऐसा ही तरीका होता है। इसके वजह से ही जो है जब भी कोई सरकार बनती है जिसको सबसे ज़्यादा जो है वोट मिलते हैं उसको सीटें उससे काफ़ी अधिक मिलती हैं। ठीक है, in this system of election जो हमारी कंट्री ने अडॉप्ट करा है, the party that get more votes than other, जिसको बाकियों से दूसरे जनों से जिसको ज़्यादा वोट मिल गए उसको जो है बहुत ज़्यादा सीटें मिलती हैं। अगर हम सारे नॉन कांग्रेस पार्टीज़ के वोट को ऐड कर दें ना, जैसे सोशलिस्टिक पार्टी को 10% मिला, कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ इंडिया ने भी इलेक्शन में पार्टिसिपेट करा था और भी बहुत सारियों ने करा था। अगर हम नॉन कांग्रेस पार्टी यानी कि जो अपोजिशन पार्टीज़ है, अगर हम उनके वोट्स को ऐड कर दें ना तो वो कांग्रेस के वोटों से बढ़ जाते हैं। यानी कि जैसे कांग्रेस को तो 45% मिले हैं, ऑब्वियसली उन सबके वोटों को अगर हम मिला दें तो वो कांग्रेस के वोटों से ज़्यादा है। बट फिर कांग्रेस क्यों जीती? क्योंकि भाई उनके तो वोट बढ़ गए ना, उनके वोट बढ़ गए। आज के समय पे भी हम लोग ऐसे ही जो है अनुमान लगाते हैं जब इलेक्शन होते हैं, तो अगर हम नॉन कांग्रेस वोट्स को जो अगर हम जो है चेक करेंगे, प्लस करेंगे, तो वो कांग्रेस के वोटों से ज़्यादा थे। But the non Congress votes were divided between different rival parties, so the Congress was still way ahead of the opposition. तो इसलिए 3 जनरल इलेक्शन तक कांग्रेस जीतती रही और जो है ऑपोजिशन पार्टीज से आगे निकलती रही। तो समझ में आ गए first past the post system को आर्टिफिशियल विक्ट्री बोला है। ओके, तो आर्टिफिशियल विक्ट्री क्यों है समझ में आया? तो तुम्हें एग्जाम में क्वेश्चन है explain why the Congress victory is known as artificial victory, जो है हमारा first past the post system को इसमें पूरा एक्सप्लेन करना है आपको। क्यों जीत रही थी कांग्रेस? लेगेसी थी नेशनल मूवमेंट की, जवाहरलाल नेहरू जी एंड का जो उनका जो इतना उनका प्रभाव था हमारी इंडियन पॉलिटिक्स पर उस समय पे, पूरा आपको याद रखना है। फर्स्ट कौन आया था, सेकंड कौन आया था, फर्स्ट कांग्रेस आई, सेकंड सोशलिस्टिक पार्टी आई, कितनी सीटें जीती, कितनी, अ, परसेंट वोट थे, ये सब याद रखना है। ठीक है, अब आएंगे नेक्स्ट टॉपिक पे। ओके, अब ये टॉपिक आता है हमारा कम्युनिस्ट विक्ट्री इन केरला। आपने कम्युनिज्म के बारे में पढ़ा है बुक 1 में, वो भी cold war era chapter delete हो गया तो ज़्यादा अच्छे से तो पढ़ नहीं पाते हो, मैंने तो पूरा पढ़ाया था एंड ऑफ बाइपोलैरिटी चैप्टर में। ठीक है, तो कम्युनिज्म क्या होता है, एक ऐसा टाइप का सिस्टम है गवर्नमेंट का जहाँ पे जो कंट्री के जितने भी एसेट्स हैं, जितने भी रिसोर्सेज हैं, वो सब जो है उनकी गवर्नमेंट ओन करती है। कि भाई गवर्नमेंट जैसे यूएसएसआर में, सोवियत यूनियन में सब कुछ गवर्नमेंट का था, गवर्नमेंट का नहीं बल्कि कम्युनिटी का होता था, गवर्नमेंट और जनता का होता था, स्टेट का होता था, सब कुछ आपस में मिल बांट कर किया जाता था। ये होता है कम्युनिज्म। गवर्नमेंट सब्सिडी देगी, गवर्नमेंट ऐसी पॉलिसी लगाएगी कि लोगों का भला हो, एजुकेशन प्रोवाइड करेगी, एम्प्लॉयमेंट प्रोवाइड करेगी। ये वाला सिस्टम कम्युनिज्म का पढ़ा था, याद है। कैपिटलिज्म क्या होता है, अमेरिका वाला सिस्टम, फ्री फेयर तरीके से प्राइवेट ओनरशिप सबसे ज़्यादा होगी, गवर्नमेंट का लिमिटेड रोल होगा, प्रॉफिट लॉस पे चलेगा, वो कैपिटलिज्म था। तो पहली बार ऐसा हुआ था, पता है आपको वर्ल्ड में, जब केरला के अंदर कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ इंडिया जीती थी कि फ्री फेयर इलेक्शन के बाद कम्युनिज्म की जीत हुई थी। वरना कम्युनिज्म को सपोर्ट मतलब क्या होता था कि कम्युनिज्म खुद आ जाता था, लोग कम्युनिज्म लीडर्स मिलकर कम्युनिज्म लगाते थे। पहली बार ऐसा हुआ था वर्ल्ड में कि कहीं किसी जगह पे इलेक्शन हुए हैं और वहाँ पे कम्युनिस्ट पार्टी को लोगों ने अपनी मर्जी से वोट करके जिताया है। तो ये हुआ था केरला में। कब हुआ? केरला में हुआ था ये 1957 में। Congress party had bitter taste of defeat in Kerala, हार गई थी मतलब केरला में। इस कब जीत हारी थी? Assembly election, assembly election Kerala के स्टेट इलेक्शन में मार्च में 1957 में। किससे हारी थी? कम्युनिस्ट पार्टी से। कम्युनिस्ट पार्टी बहुत ज़्यादा सीटों से जीती थी, 160 आउट ऑफ 126 सीट। तो 126 में से 60 सीटें जो है सीपीआई यानी कि कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ इंडिया जीत गई थी। और जो है पार्टी में ने फिर उनके गवर्नर ने उन्हें इनवाइट करा जो है गवर्नमेंट बनाने के लिए वहाँ पे। एंड जो है कौन बने थे फिर उनके सीएम? ई एम एस नंबूदरी पित, ठीक है, वो बने थे leader of the communist party थे वो, और वही वहाँ पे फिर बाद में उनके सीएम बने थे, ठीक है। फर्स्ट टाइम ऐसा हुआ था कि कोई कम्युनिस्ट पार्टी की गवर्नमेंट पूरे वर्ल्ड में डेमोक्रेटिक इलेक्शन के थ्रू पावर में आई थी, वैसे नहीं आती थी ऐसे, तो ये वन मार्कर है, याद रखना, ठीक है। अब क्या हुआ भाई, जब ये हार गई, कांग्रेस हार गई भाई स्टेट इलेक्शन में, तो कांग्रेस ने क्या करा, it began liberation struggle. इन्होंने कहा कि अब हम हटाएंगे सीपीआई की सरकार को केरला में से, ठीक है। क्यों हटाएंगे, रीज़न भी तो दोगे कि तुम क्यों सरकार को हटा रहे हो, सेंट्रल गवर्नमेंट स्टेट गवर्नमेंट को किसी एक स्टेट की क्यों हटा रही है, रीज़न भी तो देना पड़ेगा। तो उन्होंने रीज़न दिया कि भाई सीपीआई ने कहा है, सीपीआई ने, कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ इंडिया ने प्रॉमिस करा है कि वो रेडिकल एंड प्रोग्रेसिव पॉलिसी लगाएगी। रेडिकल पॉलिसी मतलब होता है बेसिकली कि थोड़ा कुछ मतलब आप मानो कि मतलब ऐसे मतलब प्लान्स लगाने जिससे कुछ मतलब बस डेवलपमेंट होनी चाहिए, थोड़ा रेडिकल अप्रोच रख के प्लान्स रखना कि प्लान्स लगाए जाएंगे, थोड़ा बहुत मतलब सेंटिमेंट्स का थोड़ा कम ध्यान रखा जाए, बस डेवलपमेंट लानी है, लोगों को जो है अच्छी एम्प्लॉयमेंट प्रोवाइड करनी है, तो ऐसे तरीके जिसमें गवर्नमेंट अपनी थोड़ी मर्जी चला रही है, इस टाइप के प्रोग्राम चलाने को सीपीआई ने कहा था कि हम ऐसी वाली जो है रेडिकल प्रोग्रेसिव पॉलिसीज़ लगा के केरला में डेवलपमेंट लाएंगे। तो कम्युनिस्ट पार्टी ने ऐसा कहा था कि लोगों के भले के लिए हम जो है कम्युनिस्ट पार्टी ने क्या कहा कि ऐसी पॉलिसी लगा के हम पूरा का पूरा अपनी सरकार चलाएंगे। तो इसलिए 1959 में कांग्रेस गवर्नमेंट ने क्या करा, जो है कम्युनिस्ट गवर्नमेंट थी जो केरला की, उसको अंडर द आर्टिकल 356 ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन उसको गवर्नर को कह के जो है उसको जो है खारिज करवा दिया कि वहाँ की जो है वहाँ पे वो सरकार नहीं रहेगी। This decision was proved very controversial and was widely cited the first instance of misuse of power of emergency. Article 356 के अभी आगे एक पूरा चैप्टर है इसका आपके ऊपर, इमरजेंसी पावर। जो हमारी सेंट्रल गवर्नमेंट है उसके पास पावर होती है इमरजेंसी लागू करने की किसी भी स्टेट में या पूरी कंट्री में भी। जहाँ पे अगर स्टेट की बात करें तो गवर्नर को कह के उस पर्टिकुलर स्टेट में जो, जो है पूरी जो पार्टी चल रही है उसकी जो है गवर्नमेंट को हटा सकते हैं और वहाँ पे इमरजेंसी रूल लगा के जो है सेंट्रल गवर्नमेंट का ही पूरा रूल आ जाता है। तो यही चीज़ कांग्रेस ने करी केरला में, क्योंकि उन्होंने क्या कहा कि केरला में जो है ये रेडिकल प्रोग्रेसिव पॉलिसीज़ लाएंगे, वो हमें नहीं चाहिए केरला में, वो सही चीज़ नहीं होगी। तो वहाँ पे इमरजेंसी लगा के कम्युनिस्ट पार्टी की सरकार जो फ्री फेयर इलेक्शन में थी उसको हटा दिया गया, उसे गिरा दिया गया। तो इसलिए इसको बोला गया कि ये हमारी कंट्री में पहला मिसयूजल था इमरजेंसी का। ठीक है, आगे कब होता है वो आप आगे पढ़ लोगे। तो विद this ये आपने पढ़ लिया, ये इंपॉर्टेंट था। अब यहाँ पे सोशलिस्टिक पार्टी है, तो ये ना मैंने पार्ट टू वीडियो में बनाऊंगी जिसमें मैं आपको हर एक पार्टी को डिटेल में पढ़ाने वाली हूँ, जिसमें आपको रीड करना एग्जाम में आएगा, define socialistic party, define this party, सब पार्टी का ओरिजिन कैसे हुआ, उनके पॉपुलर लीडर्स कौन से थे, उनकी पॉलिसी क्या क्या थी, उनकी सोच विचार क्या क्या थे, हर पार्टी का आपको पढ़ना है। ठीक है, तो वो उससे तो मैं नोट्स में भी तुम्हें प्रोवाइड करूँगी इसको, तो मैंने प्रॉपर नोट्स बना रखे हैं हैंड रिटन इसके, जो आपको लर्न करना है, पूरा पैरा लर्न नहीं करना, जो इंपॉर्टेंट है वही लर्न करना है। तो नोट्स से भी पढ़ सकते हो, प्लस इसका एक अलग वीडियो आएगा, वो मैं अपने नोट्स से ही पढ़ाऊंगी, तो वो पार्ट टू में पढ़ेंगे हम ऑल the parties. ठीक है, पढ़नी ज़रूर है एग्जाम के लिए। अब चलो हम नेक्स्ट टॉपिक पे जाते हैं, नेचर ऑफ कांग्रेस डोमिनेंस। अब आपको बताया जाएगा कि ये कांग्रेस की जो डोमिनेंस हो रही थी हमारी कंट्री में, क्या ये सही थी? ऐसा कुछ आप समझोगे इससे कि भाई तीन जनरल इलेक्शन एक ही पार्टी जीत गई, तो वॉज it good, क्या ये डेमोक्रेटिक हो रहा है, क्या ये सब फ्री फेयर है, क्या ये सही है किसी कंट्री के लिए? तो हाँ, ये बिल्कुल सही था, क्योंकि One Party Dominance हो गया ना। आपने टेंथ में पढ़ा है पॉलिटिकल पार्टी चैप्टर्स में कि there are system of parties. एक One Party Dominance होता है जिसपे एक ही पार्टी जीती रहती है, टू पार्टी डोमिनेंस होता है, दो के बीच में पावर शिफ्ट होती है। हमारी कंट्री इंडिया तो मल्टी पार्टी है, यानी कि बहुत सारी पार्टीज इलेक्शन में पार्टिसिपेट करती है, बट जीत तो एक ही पार्टी रही है, तो क्या ये सही है? तो हाँ, ये सही था। अब आपको बताती हूँ क्यों सही था। तो India is not the only country to have experience the dominance of one party. सिर्फ इंडिया ऐसी कंट्री नहीं है जहाँ पे One Party Dominance हुई है, बहुत सारी कंट्रीज में वर्ल्ड की One Party Dominance रही है। बट बात ये थी कि भैया जब किसी और कंट्रियों के अंदर ये One Party Dominance होती थी तो वो डेमोक्रेसी कॉम्प्रोमाइज़ होकर होती थी कि उनके यहाँ डेमोक्रेसी सही से नहीं चलती थी तब होती थी। फॉर एग्जाम्पल चाइना में One Party Dominance, क्यूबा में और सीरिया में जो है कॉन्स्टिट्यूशन उनकी कहती है कि सिंगल पार्टी ही रहेगी, One Party Dominance वहाँ पे रहेगी। जैसे वो वहाँ पे भी तो था सोवियत यूनियन में One Party Dominance थी कम्युनिस्ट पार्टी की। तो ये तो है हमारे यहाँ कॉन्स्टिट्यूशन में थोड़ी लिखा है, हमारे यहाँ तो कॉन्स्टिट्यूशन ने कहा मल्टी पार्टी होंगी, तो काफ़ी सारी जगहों में तो this is not a good way, इतना बेटर वे नहीं है ये, multi party system is the most perfect way. ठीक है, तो ये आप कह सकते हो कि in some countries China, Cuba, Syria constitution कहते हैं कि वन पार्टी हो। कुछ और कंट्रीज हैं जैसे कि म्यांमार, बेलारस, इजिप्ट और इरिटेरिया, यहाँ पे वन पार्टी स्टेट्स है due to legal and military measure, यानी कि मिलिट्री की वजह से, मिलिट्री के सपोर्ट की वजह से एक ही पार्टी हमेशा पावर में आ रही है। कुछ सालों पहले तक मैक्सिको, ये सब वन मार्कर में आएंगे, पढ़ लो इन्हें, साउथ कोरिया एंड ताइवान भी जो है वन पार्टी डोमिनेंट स्टेट्स थी। बट इंडिया में One Party Dominance आना और इनका One Party Dominance बहुत डिफरेंट है। सिमिलरली आज के समय पे भी हमारे यहाँ पे बीजेपी की डोमिनेंस चल रही है। रिसेंट जनरल इलेक्शन भी अभी वाला भी हमारा जो है 19 वाला 14 वाला कौन जीती थी? बीजेपी जीती थी, ठीक है। तो ये क्या है, हमारे यहाँ भी वन पार्टी 2 ईयर्स से जीत रही है, तो ये, ये फ्री फेयर तरीके से हो रहा है, based on the free and fair election है। बाकी क-, जैसे अब यहाँ आप कांग्रेस का जीतो देखोगे कि 3 साल लगातार जीती थी कांग्रेस, तो वहाँ पे भी क्या था, तब भी हमारी कंट्री में ना One Party Dominance जब भी हुआ है वो फ्री फेयर तरीके से ही हुआ है कि लोगों ने अपनी मर्जी से उस वाली जो है पार्टी को जिताया। जैसे रिसेंट 2 ईयर से फ्री फेयर तरीके से इलेक्शन हो रहे हैं, then the country, then the one part political party is winning, ठीक है। तो यही चीज़ आपको बता रखी है कि बाकी देशों से हम खुद को नहीं मिला सकते। बाकी देशों में वन पार्टी सिस्टम चल रहा है, कहीं कॉन्स्टिट्यूशन कह रही है, कहीं मिलिट्री की वजह से हो रहा है, बट हमारी कंट्री में जो वन पार्टी सिस्टम चल रहा था वो डेमोक्रेटिक कंडीशन में हो रहा था कि भाई अच्छे से इलेक्शन कंडक्ट कराए गए हैं डेमोक्रेसी के बेसिस पे, फ्री फेयर वे में, तब जाके जो है लोग एक पार्टी को जिताना चाह रहे हैं, तो ठीक है। तो ये जो है हमारी कंट्री में फ्री फेयर वे में जो है One Party Dominance हुआ था। ऐसा सिर्फ हमारे साथ नहीं हुआ था, साउथ अफ्रीका में भी ऐसा ही हुआ था। जो African National Congress, Nelson Mandela ji के बारे में हमने पढ़ा है क्लास टेंथ में चैप्टर में, वहाँ आपने जाना था, नाइन्थ में पढ़ा है अपार्थाइड सिस्टम जब हटा था उसके बाद अफ्रीकन नेशनल कांग्रेस का उसमें बहुत रोल था ना, तो उनको भी लेगेसी थी नेशनल मूवमेंट की। तो वहाँ पे भी क्या हुआ था, साउथ अफ्रीका में भी कि जब वहाँ इलेक्शन कराए जाते थे तो बहुत सालों तक वहाँ पे अफ्रीकन नेशनल कांग्रेस जीती थी। तो वो भी क्यों जीती थी, उनको भी नेशनल मूवमेंट का उनके पास लेगेसी थी, वही लीडर्स थे, लोगों ने वोट देते थे। सिमिलर केस था हमारे यहाँ इंडिया में, ठीक है। चलो गाइज अब आते हैं हम अपने आगे के टॉपिक पे। तो इसलिए हमारी कंट्री में जो हो रहा था वो किस लिए हो रहा था, because of the free and fair way हो रहा था। हमारे को ये क्वेश्चन बता रखा है One Party Dominance के बाद और पूछा जाएगा that why Congress manage to win the first 3 general election. तो फिर से मैंने पॉइंटर्स मार्क कर दिया आपकी बुक में। तो पहला पॉइंट वही है, the legacy of the freedom struggle, Congress was seen inheritor of the national movement. तो वो वहाँ फोर पॉइंट पे थी, कांग्रेस को लोग जानते थे उस पार्टी को, तो इसलिए कांग्रेस को बहुत वोट मिले। Many leaders who were in front front of the struggle, हमारे नेशनल लीडर्स जिन्होंने हमें आज़ादी दिलवाई उनमें से बहुत सारे नेशनल लीडर्स कांग्रेस के मेंबर थे, तो लोग उन्हें वोट डालेंगे ना ऑब्वियसली, ठीक है।
The Congress was already well organized party by the time other parties could even think of a strategy, Congress की स्ट्रेटजी बन के इम्प्लीमेंट हो चुकी होती थी। तो मतलब क्या था कि कांग्रेस बहुत, मैंने कहा ना, फैली हुई थी पूरी कंट्री तक, बाकी पार्टीज अभी इतना नहीं पूरी कंट्री तक वो जो है उनके ऑर्गेनाइजेशन स्प्रेड हुई थी। जब कोई मतलब, मतलब आप मान लो कि अपोजिशन पार्टी अभी सोचेगी कि भाई ऐसे कैंपेन करेंगे, ये करना है, स्ट्रेटेजी बना रहे होते थे, वो अपनी स्ट्रेटेजी पे चालू हो चुके होते थे, because Congress बहुत समय से मतलब वो पार्टी बिल्कुल वेल सेटल्ड हो चुकी थी। The Congress had the first of the blocks advantage, particularly ये भी है इंडिपेंडेंस के समय पे party had not only spread across the length and breadth of the country, ऐसा नहीं था कि पूरी कंट्री में ही कांग्रेस फैली हुई थी, इनफैक्ट कांग्रेस की अपनी और ऑर्गेनाइजेशन लोकल लेवल तक भी थी, यानी कि शहरों तक भी कांग्रेस की मतलब अपनी अपनी ऑर्गेनाइजेशंस बन रखी थी। तो इसलिए हम कह सकते हैं कि जो है कांग्रेस जो है नेशनल मूवमेंट की वजह से जो उसकी लेगेसी थी उसकी वजह से और ज़्यादा जो है उनको victory milli. All these factors contribute to the dominance of the Congress party. बस ये तीन फैक्टर्स बता के आपको वन टू थ्री आपको ये लास्ट वाली लाइन लिख देनी है, ठीक है। तो अब हम फाइनली आते हैं अपने नेक्स्ट टॉपिक पे, that is Congress as a social and ideological coalition. In this topic you will get to know about the Congress party, ठीक है। ओके, तो अब आते हैं नेक्स्ट टॉपिक पे, Congress as a social and ideological coalition. अब आप जानोगे इसमें that Congress initially कैसे बनी थी एंड कैसे कांग्रेस का बेस इतना वाइडन हो गया। मैं कह रही हूँ ना, कांग्रेस बहुत फैली हुई पार्टी थी, ऑर्गेनाइजेशन स्ट्रक्चर बहुत ज़्यादा था, बहुत सारे लोग कांग्रेस से कनेक्ट कर पाते थे, क्यों कर रहे थे ये जानते हैं। तो फर्स्ट ऑफ ऑल हम पढ़ चुके हैं, हिस्ट्री में पढ़ा है हमने कांग्रेस इवॉल्व कैसे हुई थी, जिनमें हिस्ट्री पढ़ाऊंगी मैं आपको हिस्ट्री की बुक में, that Congress कैसी बनी थी। तो पर्टिकुलरली 1885 में जो है कांग्रेस बनी थी as a pressure group, pressure group की तरह बनी थी। एंड कांग्रेस को फॉर्म किसने करवाया था, ए ओ ह्यूम ने करवाया था, अगर आपको याद हो तो, ठीक है। Initially Congress was a pressure group, later on जो है जो हमारी ये कांग्रेस है वो एक पॉलिटिकल पार्टी बन जाती है, ठीक है।
As a
धीरे धीरे फिर क्या होता है, फिर ये जो कांग्रेस पार्टी है स्टार्टिंग में अगर हम बात करें तो इंग्लिश स्पीकिंग लोग कांग्रेस को डोमिनेट करते थे, इंग्लिश बोलने वाले लोग होते थे, अपर कास्ट लोग, upper middle class, urban elite, अमीर अमीर लोगों की पार्टी थी कांग्रेस। बट जैसे जैसे सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट हुआ, जितने सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट हुए, जितनी बार हमारे इंडिया में नेशनल मूवमेंट लॉन्च हुए, उतनी बार कांग्रेस का सोशल बेस वाइड हो गया। धीरे धीरे इंडस्ट्रियलिस्ट आ गए कांग्रेस के अंदर, धीरे धीरे फार्मर्स आ गए, पीजेंट्स आ गए, मिडिल क्लास लोग आए, लोअर मिडिल क्लास लोग आए, इवन पुअर पीपल ऑल्सो, उनके जो लीडर्स थे, they all started participating in the Congress. तो धीरे धीरे क्या हो गया कि कांग्रेस में हर कास्ट के लोग, अपर कास्ट हो गया, अपर कास्ट प्रोफेशनल्स हो गए, एग्रीकल्चर हो गए, इंडस्ट्रियलिस्ट हो गए, बिजनेसमैन हो गए, सब लोग धीरे धीरे कांग्रेस का पार्ट बनने लग गए, ठीक है। जैसे आपने दांडी मार्च वाला जो है जैसे मूवमेंट पढ़ा है गांधी जी का, तो उसमें हमने देखा था कि उसमें वुमेन का भी पार्टिसिपेशन था, बहुत सारे लोगों का पार्टिसिपेशन था। जितने भी हमारे फ्रीडम स्ट्रगल हो उसमें इंडस्ट्रियलिस्ट ने भी पार्टिसिपेट करा, बिजनेसमैन ने भी, फार्मर्स ने भी करा, इवन लैंडलेस लेबरर्स तक ने जो है पार्टिसिपेट करा था नेशनल मूवमेंट में। तो जब सब लोग पार्टिसिपेट करते रहे तो कांग्रेस का बेड वाइडन हो गया और एक समय ऐसा आया that Congress became rainbow like social coalition, यानी कि हर एक अगर इंडिया में अगर हम अपर मिडिल क्लास कहेंगे तो वो कांग्रेस से कनेक्ट कर पा रहे हैं, उनके हित के लीडर्स वहाँ पे हैं। मिडिल क्लास लोग कहेंगे तो उन्हें दिख रहा है, फार्मर कहेंगे तो फार्मर को अपने लीडर कांग्रेस में दिख रहे हैं, इंडस्ट्रियलिस्ट है तो इंडस्ट्रियलिस्ट के हक के लोग उन्हें कांग्रेस में दिख रहे हैं। तो हर टाइप के जितने भी जनता इंडिया में थी उन वो जो है फिर कनेक्ट कर पाई कांग्रेस के साथ में। हर टाइप की जो क्लास था और कास्ट था, रिलीजन था, लैंग्वेज था, उसको रिप्रेजेंट करना स्टार्ट कर देता है कांग्रेस, ठीक है। अब कांग्रेस में सेकंड चीज़ क्या होती है, हर एक ना मतलब आपको बताऊँ, हर एक जो, जो है जैसे पार्टी होती है उसकी अपनी एक आइडियोलॉजी होती है कि किस बेसिस पे वो वर्क करेगी। अभी आपने जो ये आइडियोलॉजी, अभी मैंने आपको बाकी पॉलिटिकल पार्टीज पढ़ाई नहीं है, नेक्स्ट पार्ट में पढ़ाऊंगी। तो हर एक जैसे सोशलिस्टिक पार्टी है उसकी आइडियोलॉजी है, ठीक है, कम्युनिस्ट पार्टी है उसकी आइडियोलॉजी है, हर एक पार्टी की अपनी अपनी आइडियोलॉजी होती है। अगर हम कांग्रेस की आइडियोलॉजी की उस ज़माने में बात करें तो बहुत सारी आइडियोलॉजीज कांग्रेस के अंदर ही एग्जिस्ट कर रही थी और इसको हम कहते हैं फैक्शंस। कांग्रेस इसलिए जीत रही थी क्योंकि कांग्रेस में बहुत सारे फैक्शंस थे। नो फैक्शंस क्या होते हैं आपको अभी समझ में आ जाएगा, वो अभी आपको पढ़ाती हूँ, ठीक है। फैक्शंस मतलब हो गया एक ग्रुप तरीके से, जैसे अभी आपको ये नेक्स्ट टॉपिक में पता चलेगा, मैं पढ़ा पहले ही हूँ। देखो आपका नेक्स्ट टॉपिक का नाम क्या है, ये रहा, tolerance and management of factions. तो मैं अभी आप तुमको बताती हूँ कि फैक्शन एक्चुअली में होता क्या है। तो क्या हुआ यहाँ कांग्रेस के अंदर, कुछ लोग जो जिनके विचार जैसे कांग्रेस पार्टी में ही है उनके विचार अलग है, कुछ के विचार अलग है, कुछ के विचार अलग है। हमने ग्रुप बना दिया, group A, group B, group C, तीनों कांग्रेस के अंदर ही है और तीनों की थिंकिंग बिल्कुल अलग है। अब आप क्या कहोगे भैया तीन डिफरेंट थिंकिंग के लोग एक पार्टी में क्यों रह रहे हैं, जिनकी थिंकिंग अलग है तो वो जाके अपनी नई पार्टी बना ले, ठीक है, और फिर इलेक्शन में कॉम्पीट करे। बट इनिशियल ईयर्स में कांग्रेस में ऐसा नहीं हुआ। इवन तो अलग अलग थिंकिंग के लोग थे, ग्रुप्स बने हुए थे, वो सभी ग्रुप्स कांग्रेस के अंदर रहते थे और तब अंदर रह के आपस में कॉम्पीट करते थे। इन ग्रुप्स को ही फैक्शंस बोला जाता था। और ये फैक्शंस क्यों चलाए जा रहे थे? सो that party popular रहे। जितने लोग बाहर निकलते रहेंगे तो क्या होगा, फैक्शंस बाहर चले जाते तो क्या होता, वोट बढ़ जाते। तो इनिशियल ईयर्स में कांग्रेस में फैक्शंस लाउड, जैसे मैं आपको कह रही हूँ आपकी क्लास है, तुम चाह रहे हो कि तुम्हारी क्लास बहुत पॉपुलर हो, बहुत पॉपुलर हो, तुम्हारी क्लास में बहुत सारे बच्चे हैं। अब ऐसा तो नहीं है तुम हर बच्चे से कनेक्ट कर पाओगे, दस पंद्रह दोस्त होंगे तुम्हारे, पाँच छः भी हो सकते हैं जिससे तुम कनेक्ट करो। कुछ ऐसे होंगे तुम्हें अच्छे लगते हैं, कुछ होंगे जिनकी बात में तुम बिल्कुल हाँ में हाँ नहीं मिलाते हो।
बट मैं कह रही हूँ कि तुम्हारे ग्रुप पॉपुलर करना है तुम्हारे को, तो तुम चाहोगे हम सब साथ में चले, हम सब यूनिटी में चले, तो क्या करोगे, चाहे किसी से थिंकिंग मिल रही हो नहीं मिल रही हो, सब अपना अपना जो है आपस में आप अपना टॉलरेट करोगे एक दूसरे को, मानोगे एक दूसरे की बात, मैनेज करने की एक दूसरे के साथ कोशिश करोगे कि ठीक है अगर हमें अपनी पॉपुलैरिटी मेंटेन रखनी है, अगर हमें जीतना है तो हमें रहना तो इकट्ठा पड़ेगा। तो यही चीज़ होती थी कांग्रेस के अंदर। कांग्रेस के अंदर डिफरेंट डिफरेंट आइडियोलॉजीज़ वाले लोग, लीडर्स जो होते थे, वो अपने ग्रुप्स बना के कांग्रेस के अंदर ही रहते थे और फिर कॉम्पीट करते थे इलेक्शन में। और अगर वो अलग होके ऑपोजिशन पार्टी बनाते तो वो शायद जीतते या ना जीतते। धीरे धीरे फिर कांग्रेस में ऐसा हुआ, जब कांग्रेस ने मना कर दिया फैक्शन अलाउड नहीं होंगे, तो वही लीडर जिनकी अलग अलग सोच विचार थे वो बाहर निकले कांग्रेस से, उन्होंने अपनी पॉलिटिकल पार्टी बनाई। तो बता दिया, बुक की लैंग्वेज में पढ़ाऊंगी। तो many of these group merge their identity within the Congress. Very often they did not and continue to exist within the Congress as groups and individual holding different belief. यही लिखा है भाई, एक कांग्रेस अलग-अलग बिलीफ के लोग एक ही कांग्रेस में रह रहे थे। फॉर एग्जाम्पल जो रेवोल्यूशनरीज, ये एक टाइप की आइडियोलॉजी है, पैसिफिस्ट हो गए, कंजर्वेटिव हो गए, रेडिकल हो गए, एक्सट्रीमिस्ट हो गए, मॉडरेट हो गए, इवन राइट और लेफ्ट साइड भी। राइट साइड लेफ्ट साइड अभी अगले चैप्टर में पढ़ाऊंगी। राइट विंग के लोग वो होते हैं जो चाहते हैं कि ठीक है गवर्नमेंट का इंटरवेंशन हो पॉलिसीज़ के अंदर, बट जो है थोड़ा बहुत कैपिटलिज्म की तरफ भी जाना चाहिए। जो लेफ्ट विंग वाले होते हैं वो ये कहते हैं कि सबसे ज़्यादा रोल गवर्नमेंट का होना चाहिए, पॉवर्टी एलिवेशन एंड ये सब पे गवर्नमेंट को बहुत वेलफेयर पे फोकस करना चाहिए। तो राइट विंग वाले, लेफ्ट विंग वाले, ऑल शेड्स, हर टाइप के आइडियोलॉजी के लोग जो है कांग्रेस के अंदर ही रहे थे। तो कांग्रेस एक टाइप का हो गया था प्लेटफॉर्म, और कांग्रेस में बन गए थे अलग-अलग ग्रुप। ये हो गया रेवोल्यूशनरीज का ग्रुप, ये हो गया पैसिफिस्ट का, ये कंजर्वेटिव का, ये रेडिकल का, ये राइट विंग का, ये लेफ्ट विंग का। तो भाई अलग-अलग ग्रुप है, बट रह इकट्ठे रहे थे, रह कांग्रेस के अंदर ही रहे थे। जब इलेक्शन होते थे तो भाई जिसको जो जनता पसंद करेगी भाई इनको वोट डला तो ये जीत गए, इनको ज़्यादा वोट पड़े तो ये जीत गए। तो विक्ट्री तो ओवरऑल कांग्रेस की ही होती ना, इनके अंदर के लोग फैक्शन इनका कोई सा भी जीतता, ओवरऑल विक्ट्री तो कांग्रेस की ही होती। तो इसलिए Congress was a platform for numerous groups, interest and even political parties to take part in national movement. तो समझ गए फैक्शन क्या हो गए कि बेसिकली हर ग्रुप को इन्होंने अपने साथ में रखा, उन्हीं ग्रुप्स को फैक्शन बोला जाता है।
Okay, pre
डन। अब I study the topic tolerance and management of faction.
let's next topic.
तो ये टॉपिक तुम्हें पहले बहुत मुश्किल लगता अगर मैंने तुम्हें फैक्शन का मतलब ना बताया गया होता, जो तुम्हें अब बताया जाएगा। तुम्हें फैक्शन का मतलब पता है और कांग्रेस में कैसे फैक्शन आ रहे थे, क्यों एग्जिस्ट करते थे, वो तुम समझ चुके हो, ठीक है। तो अब पढ़ते हैं। This coalition-like character of the Congress system gave it an unusual stunt. Coalition-like character मतलब कि भाई हर एक आइडियोलॉजी के लोग कांग्रेस में ही आपस में मिल बांट के रह रहे हैं, कोलिशन बना रहे हैं अपना। जैसे आज के समय पे कोलिशन गवर्नमेंट कब बनती है, जब कोई भी मेजोरिटी नहीं आती तो गठबंधन की सरकार बनती है। तीन चार पॉलिटिकल पार्टीज आपस में जो है एक दूसरे को टॉलरेट करती हैं कि ठीक है हम एक दूसरे की ये बात मानेंगे, एंड फाइनली कोलिशन गवर्नमेंट बना लेते हैं। अब कांग्रेस के अंदर क्या हो रहा था, कोलिशन लाइक करेक्टर उसका खुद में था, बहुत सारे अन्य अन्य विचारों के जो लीडर्स थे वो उन्होंने अपने अपने ग्रुप्स बना रखे थे कांग्रेस के अंदर ही, और रहते कांग्रेस के साथ में ही थे। तो coalition accommodates all, all those who want to join it. तो कोलिशन में कौन है, जो जो आना चाहता है वो आता है। देयरफॉर कोलिशन में ना स्ट्राइक करना होता है बैलेंस। अब कांग्रेस सही से कैसे चल पाती, जब उन्हें मतलब इतने सारे फैक्शंस है तो उनको डील भी तो करना पड़ेगा। तो compromise and inclusiveness are the hallmark of the coalition. Compromise मतलब भाई अगर आपको एक साथ चलना है, जैसे जब कोलिशन गवर्नमेंट भी बनती है, गठबंधन की सरकारें बनती हैं कि कोई भी पॉलिटिकल पार्टी को अगर मेजॉरिटी ना मिले, चार पाँच मिलके सरकार बना रही है, तो उस समय पे भी या कांग्रेस के अंदर भी जब कोलिशन लाइक करेक्टर था तो दो चीज़ें हॉलमार्क थी सबसे ज़रूरी थी, वो कौन कौन सी थी, कॉम्प्रोमाइज़। कॉम्प्रोमाइज़ करना, सिर्फ आपकी मनमानी नहीं चलेगी, फिर आपको सामने वाले की भी सुननी पड़ेगी। एंड इंक्लूसिवनेस, कि आपको सामने वाले को इंक्लूड भी करना होगा। इंक्लूसिवनेस मतलब you have to understand each other, accept each other. ये जो स्ट्रैटेजी थी कांग्रेस की कि अपने अंदर ही जो है कांग्रेस की अपने मैकेनिज्म में ही, कांग्रेस पार्टी के अंडर ही इतने सारी आइडियोलॉजीज इकट्ठी चल रही थी, इसने ऑपोजिशन को बहुत खतरे में डाल रखा था। क्योंकि जो कोई आइडियोलॉजी ऑपोजिशन सोचे या फिर जो किसी ग्रुप को पर्टिकुलरली कोई ऑपोजिशन सोच रही है कि भाई मैं फार्मर्स को सपोर्ट करूंगी, मैं फार्मर्स के हित के लिए जो है उनको जो है हेल्प करूंगी, फिर farmers will support me in the elections. तो भाई कांग्रेस के अंदर भी एक ऐसा फैक्शन है जो फार्मर्स के हित के लिए वर्क कर रहा है, तो वहाँ पे उन कांग्रेस के उस वाले फैक्शन को वोट जाएंगे, पर्टिकुलरली कांग्रेस को वोट जाएंगे, ठीक है। तो ऑपोजिशन इससे बहुत डिफिकल्टी में थी। Anything that opposition wanted to say, opposition को जो बात कहनी है कि भाई फार्मर्स के लिए करो, इंडस्ट्रियलिस्ट के लिए करो, गरीबी हटाने के लिए करो, ये वाला प्रोग्राम लगाओ, कहीं ना कहीं वो बात कांग्रेस की आइडियोलॉजी में ऑलरेडी प्रेजेंट होती थी in the form of faction, ठीक है। Secondly, in a party that has the nature of coalition there is greater tolerance. दूसरा, ये कोलिशन लाइक कलेक्टर बनाने के लिए फैक्शन बनाना आसान नहीं है। फैक्शन बनाने के लिए आपको दूसरी चीज़ और चाहिए, टॉलरेंस। तुम्हें, तुम्हारे अंदर सहन शक्ति होनी चाहिए, तुम सामने वाले की बात सुन पाओ, तुम्हारे विचार उससे बिल्कुल अलग हैं, तुम रेवोल्यूशनरी हो वो डिफरेंट टाइप का, तुम रेडिकल हो वो मॉडरेट है, बट तुम्हें उसकी बातें सुननी पड़ेंगी, उसके साथ में एक पार्टी के अंडर में रहना है। तो टॉलरेंस, जैसे मैंने कहा ना, तुम्हें अपने ग्रुप को पॉपुलर बनाना है, पॉपुलर तब होगे जब तुम सारे इकट्ठे हो गए, तो शायद वो बच्चा तुम्हें अच्छा नहीं लग रहा, उसकी बातें पसंद नहीं आ रही, बट टॉलरेट करना पड़ेगा ना अपनी पॉपुलैरिटी के लिए। तो यही होता है टॉलरेंस। तो तभी क्या लिखा है, tolerance and management of faction. तो कॉम्प्रोमाइज़ भी करना पड़ेगा कहीं कहीं, उन्हें इंक्लूड भी करना पड़ेगा अपनी बातों में, और उन्हें टॉलरेट भी करना पड़ेगा अगर आपको अपनी जीत लेनी है।
अगर आपको खुद जीतना है तो। Secondly, in a party that has a nature of coalition there is greater tolerance of internal difference. तो कांग्रेस में बहुत टॉलरेंस थी। Congress did both the things during the freedom struggle, और यही चीज़ कांग्रेस ने फ्रीडम स्ट्रगल के दौरान भी करी थी। कितना कुछ फ्रीडम स्ट्रगल से कांग्रेस जो है सीख चुकी थी। तो even if a group was not happy with the position of the party, अगर कांग्रेस के अंदर कोई ऐसे ग्रुप ऑफ पीपल है जिनको कांग्रेस की कोई बात जो है उन्हें लग रहा है हम इन वाले लोगों से हमारे विचार नहीं मिल रहे, तो वो क्या करते थे, वो उस पार्टी को लीव नहीं करते थे और अपोजिशन नहीं बनाते थे कांग्रेस को, पार्टी के अंदर ही रहते थे, और उन ग्रुप्स को बोला जाता है फैक्शन। तो फैक्शन की डेफिनेशन तुम्हारे बुक में ये रही, मैं तो पहले ही समझा चुकी हूँ फैक्शन क्या है, तभी ये वाला टॉपिक समझ में आता है, वरना नहीं आता। तो even if a group was not happy with the position of the party और with the share of power in Congress, in Congress लिखते रहना, it would remain inside the party and fight other groups rather than leaving the party and becoming an opposition. These groups inside the party are called factions. कि भैया रहेंगे कांग्रेस के अंदर ही, कांग्रेस पार्टी को लीव करके अलग ऑपोजिशन नहीं बनाएंगे, बट कांग्रेस में ही रह के जिनसे हमारे विचार नहीं मिलते तो उस दूसरे ग्रुप से लड़ेंगे। हमारे को ज़्यादा, हमारे कैंडिडेट ज़्यादा जीते इस वाली आइडियोलॉजी के, तो हमारी जीत हो गई। तो coalition of the Congress party tolerated, in fact encourage various faction. अब तुम्हें लग रहा होगा कि क्या कांग्रेस पार्टी चाहती थी या नहीं चाहती थी कि इतने फैक्शन हो, तो कांग्रेस चाहता था, कांग्रेस पार्टी इनिशियल ईयर्स में चाहती थी कि फैक्शंस हो, अलग-अलग विचारधारा कांग्रेस में आए एंड फैक्शंस बने, तो ये उनको और ज़्यादा बढ़ावा दिया करती थी टॉलरेट करके। Some of these factors were based on ideological consideration. काफ़ी सारे फैक्शन इसलिए बनते थे कि कुछ लीडर्स है कह रहे हैं हमारी तो सोच ये है, हम तो ऐसा चाहते हैं कंट्री के लिए, कुछ कह रहे हैं हमारी सोच ये है, कोई नहीं चलो हम ये अपना फैक्शन हमारा ये हमारा ग्रुप है, इलेक्शन में कांग्रेस के नाम से ही पार्टिसिपेट करेंगे, हम जीतते हैं तो हम जीतेंगे, ये जीते ये जीते हैं, ठीक है। कुछ तो आइडियोलॉजी की वजह से, कुछ कुछ फैक्शन पर्सनल एम्बिशन कि हमारा हम ये चाहते हैं वो ये चाहते हैं, और राइवलरी दुश्मनी के बेसिस पे भी होते थे कि कुछ लीडर्स आपस में एक दूसरे से मतलब राइवल हों तो उन्होंने अपने अपने ग्रुप अलग बना लिए। तो फिर भी जो है इनका क्या चल रहा था, फैक्शनलिज्म से स्ट्रेंथ बढ़ रही थी कांग्रेस की। तो इसलिए क्या हो रहा था, since there was room within the party for various faction, जब अलाउड था कि आप कांग्रेस में रह के अलग-अलग विचार अपने रख सकते हो, तो किसी भी लो, उन लोगों को ज़रूरत नहीं पड़ी कि कांग्रेस को लीव करके एक अपोजिशन पार्टी हम बनाए, ठीक है। तो since there was room within the party for various faction to fight each other, it meant that leaders representing different interest and ideology remained within the Congress rather than go out and form a new party. समझ रहे हो ना इस चीज़ को कि पार्टी के अंदर रह के ही वो लड़े। सपोज करो कोई है जिनको फार्मर्स के हित के लिए और कुछ है इंडस्ट्रियलिस्ट के हित के लिए है, दोनों कांग्रेस के अंदर ही रह के लड़े। वोट ज़्यादा मिले फार्मर वालों को तो वो जीत गए ना ऑब्वियसली। अब उन्होंने ये नहीं करा कि उन्होंने अग-, अलग पार्टी बनाई, उसका कोई नाम रखा और वहाँ उन्होंने फार्मर्स को टारगेट करा और उनके जो है वहाँ उसके लिए जो है उन्होंने वोट लड़े वो और उनको ज़्यादा वोट नहीं, वो कांग्रेस के अंदर ही रहे, वहीं रह के उन्होंने लड़े और फाइनल विक्ट्री फिर उसमें कांग्रेस का फ़ायदा होता था, ठीक है। तो ये चीज़ आपको समझ में आ गई है। अब ये जो स-, अ, फैक्शंस का सिस्टम था, इससे पता है क्या होता था? इससे ये हो रहा था कि कांग्रेस का जो इनिशियल ईयर्स थे, the first decade of electoral competition जो था हमारा शुरू के 10 साल में जब हमारे इलेक्शन हो रहे थे, Congress acted both as the ruling party as well as the opposition. Congress के अंदर ही रूल चल रहा था और उसके अंदर की पार्टी के लोग ही उसको एक दूसरे को आपस में अपोजिशन करते थे, अपोज करते थे। This is why the period of Indian politics has been describe as the Congress system. इसलिए जो फर्स्ट डिकेड है हमारा इंडियन पॉलिटिक्स का, उसको हम कांग्रेस सिस्टम वाला सिस-, जो भी है रेफर कर देते हैं, ठीक है। अब आते हैं next topic, emergence of opposition parties. अब ये मत समझना कि मैंने ये कह दिया कि फैक्शंस ऑपोजिशन का रोल प्ले करते थे तो मतलब हमारी कंट्री में ऑपोजिशन पार्टीज नहीं थी। No, there were many opposition party जो मैं आपको ऊपर बता चुकी हूँ। तो आज जानते हैं ऑपोजिशन पार्टी का रोल क्या होता है और इम्पोर्टेंस क्या होती है, ठीक है। तो चलो पढ़ते हैं। It is not that India did not have opposition parties during this period. यही मैंने कहा है दोबारा आपको कि भाई थी पार्टीज़, बहुत सारी पार्टीज़ थी हमारे यहाँ पे जो अपोजिशन पार्टीज़ का रोल जो है वो प्ले करती थी। इंडिया बढ़िया तरीके से मल्टी पार्टी सिस्टम था और बहुत सारी पार्टीज़ हमारे इलेक्शन में पार्टिसिपेट करती थी एंड फ्री फेयर वे में इलेक्शन होते थे। सम ऑफ these parties जो हमारी जो है पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं, अपोजिशन पार्टी जो है वो जनरल इलेक्शन से पहले एग्जिस्ट करती थी। ऐसा नहीं है कि ब-, इंडिपेंडेंस के बाद बनी हो या जनरल इलेक्शन के भी, कुछ इंडिपेंडेंस से पहले की थी, कुछ जनरल इलेक्शन से पहले की थी, ठीक है। तो यही चीज़ आपको याद रखनी है। Some of these parties played an important role in the politics of countries in the sixties and seventies. Sixties और सेवेंटीज़ में, नाइनटीन सिक्सटीज़ और नाइनटीन सेवेंटीज़ में जो अपोजिशन पार्टी बनी उनका बहुत अच्छा रोल रहा था हमारा जो है हमारी इंडिया की पॉलिटिक्स के अंदर, ठीक है। और पॉलिटिकल पार्टीज, अब आप जानोगे अपोजिशन पार्टी का रोल क्या होता है, ठीक है। चलो एग्जाम में डायरेक्ट क्वेश्चन आएगा, what are the role of the opposition party, ठीक है। तो फर्स्ट रोल होता है अपोजिशन पार्टी का, party offer a sustained often principled criticism to policies and practices of the Congress party, या फिर आप मानो रूलिंग पार्टी। देखो जो ये हमारे यहाँ पे अपोजिशन पार्टी पहले इलेक्शन के टाइम से थी ना, उससे हमें बहुत फ़ायदा मिला। उसी से तो हमारी कंट्री की डेमोक्रेसी सही से वर्क करी, उसी से तो हमारी कंट्री में हमने कहा कि हमारे फेयर इलेक्शन हुए हैं, क्योंकि अपोजिशन वॉज there, opposition अपना रोल निभाता था, अपोजिशन कर रूलिंग पार्टी को चेक करता रहता था। तो अपोजिशन पार्टी का रोल कहो या उस जमाने के अपोजिशन पार्टी का रोल, सब सेम होंगे। तो बेसिकली पहला इंपॉर्टेंस रूलिंग अपोजिशन पार्टी की क्या थी कि अपोजिशन पार्टी जो होती है वो रूलिंग पार्टी की पॉलिसीज जो उन्हें गलत लगे, जो उन्हें लगे जनता के हित के लिए नहीं, उसे क्रिटिसाइज करती हैं, ठीक है।
नेक्स्ट क्या हुआ, this kept the ruling party under check. Next जो है चेक मतलब कि मतलब रूलिंग पार्टी को पता होगा कि अगर मैं कुछ गलत करूँगा या मैं कुछ गलत करेंगी, ये हमारी पार्टी जो है जो भी पावर में है तो वहाँ अपोजिशन है जो जनता को बताएगी कि ये गलत हो रहा है, जो हमारे को कहेगी, क्रिटिसाइज़ करेगी, फिर कल को इलेक्शन में जन जो है हमारे को ये सब चीज़ें देखनी, हमारे को इसका गलत असर पड़ेगा। तो उन्हें पता है कि ठीक है हमें सही तरीके से काम करना है because हमें चेक करने के लिए अपोजिशन पार्टी है। तो पहला रोल क्या हुआ, क्रिटिसाइज करती है रूलिंग पार्टी को अपोजिशन पार्टी। दूसरा, रूलिंग पार्टी को चेक के अंडर रखती है, यानी कि उसको दे-, देखती रहती है, ऑफन चेंज्ड, बिल्कुल ही तरीके से उस पर निगरानी रखती है और क्रिटिसाइज करने को बैठी रहती है अपोजिशन पार्टी, ठीक है। By keeping democratic political alive. और सेकंड में जैसी जैसी अपोजिशन पार्टी होती है तो उससे हमारी कंट्री का डेमोक्रेटिक स्ट्रक्चर जो है वो अलाइव रहता है, ठीक है। अपोजिशन पार्टी होती है वो हमेशा जो है प्रिवेंट करती है कि जो कंट्री का डेमोक्रेटिक स्ट्रक्चर है वो एंटी डेमोक्रेटिक ना बने। कभी भी अगर कोई गलती रूलिंग पार्टी कर रही होगी तो अपोजिशन पार्टी का काम है कि वो गलतियों को सामने लाए, जिससे जो स्ट्रक्चर है हमारी कंट्री का वो एंटी डेमोक्रेटिक ना बने। These party also groom the leaders who were to play a crucial role in the shaping of our country. अब ये आपको तो उस समय के बता रखा है कि जो उस ज़माने में हमारी ऑपोजिशन पार्टीज़ भी थी ना, उनमें भी वही लीडर्स थे जो हमारे नेशनल स्ट्रगल में जिन्होंने पार्टिसिपेट करा था, जिन्होंने हमारे देश को आज़ादी दिलाई थी। आजकल तो चलो हम अपोजिशन पार्टी के लिए ये वाला लाइन आप नहीं लिखोगे, अपोजिशन पार्टी के अभी भी रोल सेम है, उसमें भी सेम था, बट अगर उस ज़माने की हम बात करें ना इंडिपेंडेंस के बाद पहले तीन जनरल इलेक्शन तक, तो अपोजिशन ने बहुत बढ़िया रोल प्ले करा था हमारी कंट्री के डेमोक्रेटिक करेक्टर को जो है अलाइव रखने के लिए, कांग्रेस को चेक करने के लिए, क्रिटिसाइज करने के लिए, गलत पॉलिसीज़ के लिए, ठीक है। अगर हम अर्ली ईयर्स की बात करें तो ना एक डिफरेंस था आज के लीडर्स के बीच में और पुराने ज़माने के, मतलब उस समय के लीडर्स के बीच में। बहुत म्यूचुअल रिस्पेक्ट हुआ करती थी कांग्रेस के बीच में और बाकी अपोजिशन पार्टीज़ के बीच में। जो इंटरिम गवर्नमेंट थी हमारी, जिसने रूल करा था कंट्री को आफ्टर the independence, उन्होंने जो है जब फर्स्ट जनरल इलेक्शन हुए थे तो उसमें जो सबने इकट्ठे मिलके काम करा था, जैसे कि आपको बता रखा है डॉक्टर अंबेडकर, श्यामा प्रसाद मुखर्जी जो थे वो जवाहरलाल नेहरू के साथ ही थे कैबिनेट के अंदर। इवन जवाहरलाल नेहरू जी ने जो है अब उनको मतलब अब अच्छा ही लगती थी सोशलिस्टिक पार्टी बहुत ज़्यादा, और उन्होंने जयप्रकाश नारायण जो सोशलिस्टिक पार्टी के लीडर थे उन्होंने उनको इनवाइट करा था कि आप हमारी गवर्नमेंट को ज्वाइन कर लो। तो इतना अच्छा मतलब म्यूचुअल रिस्पेक्ट और फ्रेंडशिप वाला रिलेशनशिप था उस ज़माने में अपोजिशन पार्टी और जो रूलिंग पार्टी थी उनके लीडर्स के बीच में भी, क्योंकि वो सब कौन थे, वो हमारे नेशनल स्ट्रगल के लीडर्स थे। बहुत सारे नेशनल स्ट्रगल के लीडर्स कांग्रेस में थे, बाकी दूसरी पार्टीज़ में थे, जैसे सोशलिस्टिक पार्टी में हो गए, कम्युनिस्ट पार्टी में हो गए, भारतीय जनसंघ में थे, और भी अलग-अलग पार्टीज़ में, तो वो फ्रेंड्स की तरह रहते थे, ठीक है। क्रिटिसाइज़ भी करते थे तो कंस्ट्रक्टिव और एक अच्छा क्रिटिसिज्म एक दूसरे को करते थे, बहुत वार्म रिलेशनशिप होता था। This kind of With respect for political adversities declined after the political competition grew more intense.
Personal relationship
तो ये इतनी रिस्पेक्ट, फ्रेंडशिप ऑपोजिशन पार्टीज़ की लीडर्स के बीच में धीरे धीरे कम होती रही जैसे जैसे पॉलिटिक्स बढ़ती रही। तो इसलिए फर्स्ट फेज जो है हमारे डेमोक्रेटिक पॉलिटिक्स का हमारी कंट्री की बहुत यूनिक है, ठीक है। The inclusive character of the national movement led by the Congress enable it to attract different section, groups of the society. अभी आपको लास्ट में भी ये बताया गया है कि जो कांग्रेस का लेगेसी थी नेशनल स्ट्रगल की, उसने बहुत हेल्प करी कांग्रेस को अट्रैक्ट करने के लिए बहुत सारे लोगों को, डिफरेंट डिफरेंट ग्रुप्स को। लास्ट लाइन पे आते हैं हम अपने।
अब ठीक लास्टली।
The key role of the Congress in the freedom struggle यही बता रखा है, give it a head start over others. तो फर्स्ट थ्री जनरल इलेक्शन में कांग्रेस का डोमिनेंस क्यों था, era of One Party Dominance क्यों था, because जो है लेगेसी थी नेशनल मूवमेंट की, उसने कांग्रेस को एक हेड स्टार्ट दिया। The ability of the Congress to accommodate all interest, हर एक इंटरेस्ट थे, फैक्शंस इतने थे, इस वजह से कांग्रेस बार बार जीती थी। Thus Congress dominance constitutes only one phase in the politics of the history. तो इसलिए ये सिर्फ फर्स्ट फेज की बात है। अब आगे आगे आने वाले चैप्टर में आप और पार्टीज़ के बारे में भी पढ़ोगे और आगे आने वाले जो, जो भी चीज़ें हुई हमारी पॉलिटिक्स में वो जानोगे। तो with this let's end this video. हमने ये चैप्टर पढ़ लिया है। अब आपको मैं जो है नेक्स्ट पार्ट में पढ़ाऊंगी जो है हमारी सारी पॉलिटिकल पार्टीज़ के बारे में, जैसे स्वतंत्रता पार्टी के बारे में हम पढ़ेंगे, then we will study about the Bharatiya Jana Sangh, ठीक है। और फिर ये जितनी भी आपको ये येलो बॉक्सेस में गिवन है, communist party, socialistic party, everything we will study in the part two video. और आप लोग खुद भी एक बार इसको जो मेरे बताए गए नोट्स हैं उनमें से पढ़ सकते हो या फिर रीड करो एनसीईआरटी में से, ठीक है। तो मैं चलती हूँ, बाबा, ठीक है, बेस्ट ऑफ लक, हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में।